Hello friends, good evening and welcome to the success Kendra. Friends देखिए, आज का जो सेशन है बड़ा ही इंपॉर्टेंट सेशन है आपके लिए। देखिए आज इस सेशन में हम लोग BPSC TRE 3.0 यानी कि BPSC teacher 3.0 जो री एग्जाम जून 2024 में लिया जाएगा, फ्रेंड्स उसके लिए देखिए बीपीएससी के द्वारा उन्नीस सौ बानवे से लेकर के BPSC TRE 3.0 जो रद्द हो गया वहाँ तक जितने भी Geography के प्रश्न यानी कि भूगोल के प्रश्न पूछे गए हैं उन सभी प्रश्नों को आज हम लोग एक ही सेशन में डिस्कस कर लेंगे। फ्रेंड्स यहाँ पर आप देख भी सकते हैं ये वाला प्रश्न जो है इसी साल BPSC TRE 3.0 2024 में पूछा गया प्रश्न है कि भारत की सबसे लंबी सिंचाई नहर कौन सी है। तो इसी प्रकार से हम लोग अभी तक बीपीएससी के द्वारा जितने भी Geography के प्रश्न पूछे गए हैं BPSC TRE 3.0 re-exam 2024 के लिए उनको हम कवर करेंगे। फ्रेंड्स अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए और जो बगल में बेल आइकन है, घंटे का निशान है, उसको भी ज़रूर दबा लीजिएगा, ताकि जब भी बीपीएससी शिक्षक भर्ती परीक्षा से संबंधित कोई भी इंपॉर्टेंट वीडियो अपलोड किया जाए तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच जाए। तो चलिए फ्रेंड्स बिना देरी किए हुए सेशन आज का स्टार्ट करते हैं हम लोग। एक बार सभी लोग प्लीज़ जल्दी से सेशन को लाइक कर दीजिए फ्रेंड्स, और इसका लिंक फटाफट किसी भी एक ग्रुप में जहाँ कहीं भी आप हैं या फिर अपने फ्रेंड्स के पास ही इसको शेयर कर दीजिए। चलिए फ्रेंड्स अब हम लोग सेशन आज का स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स जैसे मैंने आपको बताया है कि आज इस सेशन में हम लोग BPSC teacher 3.0 re-exam 2024 के लिए यानी कि BPSC TRE 3.0 re-exam 2024 के लिए बीपीएससी के द्वारा उन्नीस सौ बानवे से लेकर के BPSC TRE 3.0 जो हुआ था, जो रद्द हो गया था, वहाँ तक जितने भी Geography के प्रश्न पूछे गए हैं यानी कि भूगोल के प्रश्न पूछे गए हैं उन सभी प्रश्नों को आज हम लोग एक ही सेशन में डिस्कस कर लेंगे। आप सबों का डिमांड भी था कि सर Geography कंप्लीट करा दीजिए, तो चलिए आपके सामने मैं Geography के सारे प्रश्नों को लेकर के उपस्थित हो गया हूं, जो बीपीएससी के द्वारा उन्नीस सौ बानवे से लेकर के TRE 3.0 जो रद्द हो गया वहां तक पूछे गए हैं। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर प्रत्येक प्रश्न के नीचे आपको लिखा मिल जाएगा कि यह प्रश्न जो है किस वर्ष बीपीएससी में पूछा गया है। आप देख सकते हैं ये प्रश्न BPSC TRE 3.0 2024 यानी कि इसी साल यह प्रश्न बीपीएससी ने पूछा है। प्रश्न क्या है तो देखिए देहरादून में इंपीरियल फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट की स्थापना किस वर्ष की गई थी। देखिए आंसर आप सबों को कमेंट करना है। आंसर कमेंट करने से क्या होगा कि आपका रिवीजन होते चलेगा और साथ ही साथ जो भी मैं एक्सप्लेन करूंगा उसको भी ध्यानपूर्वक जरूर सुनिएगा। इस तरह से एक प्रश्न के साथ साथ आपके दो से तीन प्रश्न जो हैं कवर होते चलेंगे। अब देखिए प्रश्न इस तरह से भी पूछा जा सकता है कि इंपीरियल फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट की स्थापना कहाँ पर किया गया था, तो याद रखिएगा देहरादून में किया गया था। और देहरादून में इंपीरियल फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट की स्थापना किस वर्ष किया गया था, तो फ्रेंड्स 1906 में हुआ था। 1906 में इसकी स्थापना देहरादून में किया गया था इंपीरियल फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट की।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है और ये भी प्रश्न इसी साल पूछा गया है। देखिए मरुद्भिद निम्नलिखित में से किस वन में पाए जाते हैं? मरुद्भिद जो है निम्नलिखित में से किस वन में पाए जाते हैं? देखिए ऑप्शन डी और ऑप्शन ई आप सबों को पता है, ठीक है ना। ऑप्शन डी उपर्युक्त में से एक से अधिक है और ऑप्शन ई उपर्युक्त में से कोई नहीं है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, आपको तीन ऑप्शन क्लियरली दिख रहे हैं, चौथा भी दिख रहा है कि मरुद्भिद निम्नलिखित में से किस वन में पाए जाते हैं। तो मरुद्भिद जो है ये मरुस्थलीय वन में पाए जाते हैं, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगला प्रश्न, ये भी इसी साल BPSC TRE 3.0 2024 में पूछा गया है कि बाल्टोरो हिमनद अवस्थित है कहाँ पर? क्या प्रश्न है? बाल्टोरो हिमनद, बाल्टोरो हिमनद जो है ये कहाँ पर अवस्थित है, बताएंगे सभी लोग। देखिए बाल्टोरो हिमनद जो है यानी कि बाल्टोरो हिमानी, यह पाक अधिकृत कश्मीर के गिलगित बाल्टिस्तान क्षेत्र के बाल्टिस्तान उपक्षेत्र में काराकोरम पर्वतमाला में स्थित है। तो आपको इतना याद नहीं रखना है, सिर्फ आपको बाल्टोरो हिमानी जो है, हिमनद जो है ये काराकोरम रेंज में है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। काराकोरम पर्वत में यह पर्वतमाला में स्थित है। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सोन नदी का उत्पत्ति स्थल अमरकंटक कहाँ स्थित है? आपको तीन ऑप्शन दिख रहे हैं, चौथा उपर्युक्त में से एक से अधिक है और पांचवा उपर्युक्त में से कोई नहीं है। चलिए सोन नदी का उत्पत्ति स्थल अमरकंटक है, यह कहाँ पर स्थित है? चलिए बताइएगा। देखिए अमरकंटक जो है यह भारत के मध्य प्रदेश राज्य के मतलब मध्य प्रदेश राज्य में स्थित है और यह विंध्य पर्वतमाला और सतपुड़ा पर्वतमाला के मिलन क्षेत्र पर मैकाल पर्वतमाला में स्थित है। तो मैकाल श्रेणी यहाँ पर राइट आंसर इसका हो जाएगा, ठीक है, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है यह। चलो उसके बाद देखिएगा ये सारे के सारे प्रश्न आप देख सकते हैं इसी वर्ष पूछे गए हैं BPSC TRE 3.0 जो रद्द हो गया उसी में। देखिए मध्य प्रदेश का लगभग, अब देखिए इसमें वर्ड लग गया है लगभग, लगभग शब्द लग गया तो लगभग में ही आंसर बताना है, ठीक है ना। तो लगभग कितना प्रतिशत क्षेत्रफल कृषि योग्य है? तो आप इंटरनेट वगैरह पर देखेंगे तो 49% दिया गया है, लेकिन यहाँ पर लगभग पूछ रहा है तो लगभग में 50% इसको हम लेकर के चलेंगे, ठीक है। चलिए फ्रेंड्स उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा बृहद ग्रह नहीं है? इस तरह से लिखा गया है बृहद ग्रह नहीं है, बृहद ग्रह नहीं है, ठीक है। अच्छा ग्रहों की संख्या कितनी है, जरा आप मुझे फटाफट कमेंट करके बताइए कि ग्रहों की संख्या कितनी है। अब यहाँ पर देखिएगा एक पार्थिव ग्रह होता है, ठीक है ना। तो पार्थिव ग्रह में आपको कौन कौन से आते हैं? बुध, शुक्र, पृथ्वी और मंगल, ठीक है ना, जिनको कि हम लोग स्तरीय ग्रह भी कह देते हैं। और इसमें बृहद ग्रह में जो आपका है मंगल नहीं आएगा, बाकी देखिए शनि, बृहस्पति, अरुण, अरुण जो है, अरुण और वरुण, ये आपके बृहद ग्रह में आते हैं, मंगल नहीं है बृहद ग्रह में, ठीक है, इसको आप ध्यान रखिएगा। चलिए चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेंगे। अगला प्रश्न हमारा कि कौन सा भारतीय सर्वेक्षण विभाग की स्थापना वर्ष है? भारतीय सर्वेक्षण विभाग की स्थापना वर्ष बताइए।
भारतीय सर्वेक्षण विभाग की स्थापना वर्ष। राइट आंसर इसका क्या होगा? तो भारतीय सर्वेक्षण विभाग की स्थापना जो हुआ था ये सत्रह सौ सड़सठ में हुआ था। कब हुआ था फ्रेंड्स? सत्रह सौ सड़सठ में हुआ था, ठीक है ना। चलिए उसके बाद देखिए भारत की सबसे लंबी सिंचाई नहर कौन सी है? सभी ऑप्शन आपको दिख रहे हैं, इसी साल यह प्रश्न पूछा गया है। भारत की सबसे लंबी सिंचाई नहर कौन सी है? तो फ्रेंड्स यह नहर इंदिरा गांधी नहर है। कौन सी नहर है? इंदिरा गांधी नहर है, ठीक है ना, इंदिरा गांधी नहर है। चलिए उसके बाद अगला प्रश्न करेंगे। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, थोड़ा सा और जूम कर देता हूं ताकि प्रश्न आपको और स्पष्ट रूप से दिखाई दे। देखिए निम्नलिखित देशों में, निम्नलिखित देशों में से किसकी भारत के साथ सबसे अधिक लंबी सीमा है? प्रश्न को एक बार और पढ़ेंगे अच्छे से कि निम्नलिखित देशों में से किसकी भारत के साथ सबसे अधिक लंबी सीमा है। अच्छा, यहाँ पर बात अब सीमा की आई है भारत की, तो देखिए भारत जो है यह सात देशों के साथ लैंड बाउंड्री शेयर करता है, यानी कि स्थलीय सीमा साझा करता है। ये सात देश कौन-कौन से हैं? तो याद रखिएगा पाकिस्तान, चीन, नेपाल, बांग्लादेश, भूटान, म्यांमार और अफगानिस्तान। और इसमें सबसे लंबी सीमा जो है यह साझा करता है बांग्लादेश के साथ, और सबसे छोटी सीमा जो है यह साझा करता है अफगानिस्तान के साथ, ठीक है। इस चीज़ को आप याद रखिएगा, भारत की सबसे लंबी सीमा बांग्लादेश के साथ लगती है। और देखिए असम, पश्चिम बंगाल, मिजोरम, मेघालय और त्रिपुरा ये भारतीय राज्य हैं जो बांग्लादेश के साथ सीमा साझा करते हैं। कौन-कौन से? असम, पश्चिम बंगाल, मिजोरम, मेघालय और त्रिपुरा। और त्रिपुरा जो है, त्रिपुरा तीन ओर से बांग्लादेश से घिरा हुआ है। ये भी प्रश्न बनता है कि कौन सा राज्य तीन ओर से बांग्लादेश से घिरा हुआ है, तो ये त्रिपुरा है। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे कि निम्नलिखित नगरों में से कौन सा नगर कर्क रेखा के उत्तर में अवस्थित है? कर्क रेखा के उत्तर में अवस्थित है, ये प्रश्न आपसे पूछा जा रहा है। देखिए अगर हम बात करते हैं कर्क रेखा की, तो कर्क रेखा जो है भारत के कितने राज्यों से होकर के गुजरती है? तो कर्क रेखा भारत के आठ राज्यों से होकर के गुजरती है, ठीक है ना। कर्क रेखा भारत के आठ राज्यों से होकर के गुजरती है और साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश जो है इसको हम लोग कर्क रेखा बोलते हैं, आपको भी पता है, ठीक है ना। और पूछा गया है इनमें से कौन सा नगर कर्क रेखा के उत्तर में अवस्थित है, तो ये आपका आइजोल है, इसको आप याद रखिएगा। मिजोरम का आइजोल नगर जो है यह कर्क रेखा के उत्तर में स्थित है, जबकि भोपाल और रांची कर्क रेखा के दक्षिण में स्थित हैं। चलिए भारत के कितने राज्यों की सामान्य सीमा यानी कि कॉमन बॉर्डर, यहाँ पर अंग्रेजी में भी दिया गया है, पाकिस्तान और बांग्लादेश के साथ लगती है। तो यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, अगर हम बात करते हैं पाकिस्तान के साथ सीमा बनाने वाले भारतीय राज्य और केंद्र शासित प्रदेश, तो ये जम्मू कश्मीर, लद्दाख, पंजाब, राजस्थान और गुजरात है, पाँच हो गया। और बांग्लादेश के साथ मैंने आपको बताया था अभी कि असम, पश्चिम बंगाल, मिजोरम, मेघालय और त्रिपुरा। तो इस तरह से अगर देखा जाए तो पाँच पाँच दस हो गए। यहाँ पर राज्य की बात कर रहा है तो पाँच और तीन अगर हम जोड़ेंगे फिर भी आठ होगा, क्योंकि तीन बांग्ला, तीन जो है उधर पाकिस्तान से पंजाब, राजस्थान और गुजरात मिलते हैं, और मैंने यूनियन टेरिटरी को हटा दिया जम्मू कश्मीर और लद्दाख, तब भी इसमें से राइट आंसर इसका होगा, इनमें से कोई नहीं, ठीक है ना। इस चीज़ को आप ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए फ्रेंड्स, अगला प्रश्न है कि भौगोलिक क्षेत्रफल के अनुसार, प्रश्न को जरा ध्यान से सुनिएगा, भौगोलिक क्षेत्रफल के अनुसार भारत के निम्नलिखित भौतिक यानी कि फिजियोग्राफिक इकाइयों को आरोही क्रम में व्यवस्थित करें, यानी कि आरोही मतलब बढ़ते क्रम में, असेंडिंग ऑर्डर में, ठीक है। बताएंगे इसका राइट आंसर फ्रेंड्स क्या होगा। सब लोग इसका करेक्ट आंसर कमेंट करिए कि राइट आंसर इसका क्या होगा। तो यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, भौगोलिक क्षेत्रफल के अनुसार भारत की भौतिक इकाइयों का जो आरोही क्रम है यह आपका इसमें से होगा तटीय मैदान। तो देखिए तटीय मैदान कहाँ पर दिया गया, तटीय मैदान यानी कि 3 नंबर। उसके बाद बात करते हैं तो आपका केंद्रीय उच्च भाग, केंद्रीय उच्च भाग यानी कि 1 होगा। उसके बाद बात करते हैं तो महान मैदान होगा, 2 होगा, और फिर उत्तरी पर्वत हो जाएगा, यानी कि 3 1 2 4, 3 1 2 4 ऑप्शन नंबर यहाँ पर देखेंगे तो ए राइट आंसर होगा इसका। चलिए उसके बाद देखिए निम्नलिखित श्रेणियों को उत्तर से दक्षिण की क्रम में, ठीक है ना, उत्तर से दक्षिण की ओर क्रम में व्यवस्थित करना है, उत्तर से दक्षिण की ओर। तो यहाँ पर हम देखेंगे तो फ्रेंड्स सबसे पहले लद्दाख, काराकोरम, पीर पंजाल और जास्कर पर्वत श्रेणी है। उत्तर से दक्षिण की ओर का यह क्रम होगा आपका, ठीक है ना। काराकोरम इनका जो है आपका लद्दाख, काराकोरम, पीर पंजाल और जास्कर का जो उत्तर से दक्षिण की ओर क्रम होगा यह आपका होगा काराकोरम, तो यानी कि काराकोरम पहले। उसके बाद अगर क्रम होगा लद्दाख का तो लद्दाख हो जाएगा, उसके बाद होगा जास्कर का तो 4 हो जाएगा, और फिर आपका पीर पंजाल का तो ये आपका 3 हो जाएगा। 2 1 4 3 ऑप्शन बी में आपको दिख रहा है, ठीक है। ये आपका उत्तर से दक्षिण की ओर क्रम है। चलिए उसके बाद देखिएगा कि निम्नलिखित में से किस राज्य में काली मिट्टी पाई जाती है। अब बात काली मिट्टी की करते हैं तो काली मिट्टी को आपको पता है ना, काली मिट्टी को क्या कहा जाता है, काली मिट्टी को रेगुर मिट्टी भी कहा जाता है। काली मिट्टी को हम लोग रेगुर मिट्टी भी बोलते हैं और इसमें कपास की खेती बड़े अच्छे तरीके से की जाती है, ठीक है ना। और जो आपकी काली मिट्टी है इसमें आपको आ, ये पाई जाती है कहाँ कहाँ पर, तो अगर हम बात करते हैं तो महाराष्ट्र में, गुजरात में, आंध्र प्रदेश में, तमिलनाडु के कुछ भाग में, ठीक है ना। और तो यहाँ पर देखेंगे तो इसमें से पूछा गया है कि काली मिट्टी किस राज्य में पाई जाती है, तो कर्नाटक, गुजरात ऑलरेडी दिख रहा है आपको, तो एक से अधिक यहाँ पर इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। कपास वाली काली मिट्टी भी इसको कहा जाता है, रेगुर मिट्टी भी कहा जाता है, ठीक है। और इसे स्वतः जुताई मृदा भी कहा जाता है, स्वतः जु-, जुताई मिट्टी, ठीक है ना। स्वतः जुताई मिट्टी किसको कहा जाता है, तो ये रेगुर मिट्टी को, काली मिट्टी को कहा जाता है, इसे भी आप ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए देखिए लीखापानी हिमनद जो है, लीखापानी हिमनद भारत के निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? लीखापानी हिमनद जो है ये भारत के किस राज्य में स्थित है? चलिए बताएंगे फ्रेंड्स इसका राइट आंसर क्या होगा। लीखापानी हिमनद जो है ये किस राज्य में स्थित है? आंसर देखिए सबको कमेंट करते चलना है। तो ये फ्रेंड्स कहाँ पर है? अरुणाचल प्रदेश में है। लीखापानी कहाँ पर है? ये अरुणाचल प्रदेश राज्य में है और ये अरुणाचल प्रदेश में आपके भारत और म्यांमार की सीमा पर यह स्थित है, ठीक है।
चलिए उसके बाद अगला प्रश्न है हमारा कि जलप्रपात और नदी के निम्नलिखित जोड़ों में से कौन सा जोड़ा सही सुमेलित नहीं है? नहीं दिया गया है नदी और जलप्रपात। अब यहाँ पर देखिए जोग शरावती बिल्कुल सही है, कपिल धारा कावेरी ये गलत है। कपिल धारा जो है ये आपका नर्मदा होगा, ठीक है ना, नर्मदा होगा, कपिल धारा नर्मदा होगा और धुआंधार भी नर्मदा होगा, तो ये भी गलत है। तो पूछा गया कौन सा जोड़ा सही सुमेलित नहीं है, तो बी और सी यानी कि एक से अधिक यहाँ पर राइट आंसर इसका हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न है कि भारत के निम्नलिखित बंदरगाहों को उत्तर से दक्षिण दिशा में व्यवस्थित कीजिए। उत्तर से दक्षिण दिशा में बताइए, उत्तर से दक्षिण दिशा में, तो यहाँ पर जो उत्तर से दक्षिण दिशा में होगा फ्रेंड्स वो आपका कौन सा हो जाएगा? तो सबसे पहले आपका इसमें से विशाखापट्टनम हो जाएगा, यानी कि चार, विशाखापट्टनम का काकीनाडा हो जाएगा, फिर आपका काकीनाडा के बाद मछलीपट्टनम हो जाएगा और फिर आपका नागपट्टिनम हो जाएगा। तो यानी कि चार एक दो तीन, ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए उसके बाद देखिएगा कि निम्नलिखित में से कौन सा युवा वलित पर्वत नहीं है। देखिए नहीं पूछा गया है। देखिए वलित पर्वत वे पर्वत होते हैं जो पृथ्वी की परत के ऊपरी भागों में वलन के फलस्वरूप बनते हैं, और ये दो प्रकार के होते हैं, एक नवीन वलित पर्वत और एक प्राचीन वलित पर्वत। नवीन वलित पर्वत की बात करते हैं तो हिमालय, आल्प्स ये सब आते हैं, और प्राचीन वलित पर्वत की बात करते हैं, प्राचीन में आपका अरावली आ जाएगा, उसके बाद अल्पेशियन आ जाएगा, ठीक है, यूराल आ जाएगा, ये सब प्राचीन में है। तो युवा वलित नहीं है तो ऑलरेडी आप देख सकते हैं अरावली और अल्पेशियन दिया गया है, ये प्राचीन वलित पर्वत है, तो ऑलरेडी इनमें से एक से अधिक राइट आंसर इसका होगा। निम्नलिखित क्षेत्रों में से किसकी न्यून हिमरेखा है? निम्नलिखित क्षेत्रों में से किसकी न्यून हिमरेखा है? तो देखिए फ्रेंड्स, हिमरेखा क्या होता है? तो पहाड़ों की ऊंचाई की वह सीमा है जिसके ऊपर अस्थायी बर्फ अवश्य होती है, जिस कारण वहाँ कोई वनस्पति नहीं उगते हैं, ठीक है ना। और इसमें से अगर हम बात करते हैं न्यून हिमरेखा, तो ये आल्प्स क्षेत्र का है, आल्प्स क्षेत्र का है, ठीक है ना, आल्प्स क्षेत्र की हिमरेखा न्यून है। चलिए उसके बाद देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कर्क रेखा द्वारा सर्वाधिक क्षेत्र आच्छादित है। कर्क रेखा के द्वारा सर्वाधिक क्षेत्र जो है यह आच्छादित है किस पठार का, बताइए। तो फ्रेंड्स यह अगर हम बात करते हैं तो सर्वाधिक क्षेत्र जो आच्छादित है ये मालवा का पठार का है, ठीक है ना, मालवा का पठार का। देखिए ये BPSC TEACHER का प्रश्न है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित नदियों में से सबसे बड़ा जलग्रहण क्षेत्र किसका है? निम्नलिखित नदियों में से सबसे बड़ा जलग्रहण क्षेत्र जो है ये किसका है? तो सबसे बड़ा जलग्रहण क्षेत्र जो है ये आपकी पोनानी रिवर की है। पोनानी नदी का जलग्रहण क्षेत्र सबसे ज़्यादा है, पोनानी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखिए भारत में मानसून सीजन में अधिकांश चक्रवातों की उत्पत्ति होती है। भारत में मानसून सीजन में जो है अधिकांश चक्रवातों की उत्पत्ति होती है। चलिए बताएंगे फ्रेंड्स इसका राइट आंसर क्या होगा। तो देखिए फ्रेंड्स, भारत में मानसून के समय अधिकांश चक्रवातों की उत्पत्ति कहाँ से होगी? तो यहाँ पर राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ठीक है ना, दस डिग्री उत्तर से और पंद्रह डिग्री उत्तर अक्षांश के मध्य में, ठीक है, दस डिग्री नॉर्थ और पंद्रह डिग्री, ठीक है, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर आपका नॉर्थ ही है ये। चलिए अगला प्रश्न है हमारा कि निम्नलिखित क्षेत्रों में से कौन सा भू भूस्खलन प्रवृत्त प्रोन नहीं है? बताइए कौन सा इसमें से भूस्खलन प्रवृत्त नहीं है? तो इसमें से आपका पूर्वी घाट नहीं है, ठीक है ना। भूस्खलन प्राकृतिक आपदाएं होती हैं और यह मुख्य रूप से पहाड़ी ब्लॉकों में होती हैं, ठीक है, तो आपका इसमें से पूर्वी घाट नहीं होगा। चलो उसके बाद देखिएगा कि निम्नलिखित में से भारत का कौन सा तट उग्र उष्णकटिबंधीय चक्रवातों से सबसे अधिक प्रभावित है? बताइए कौन सा प्रभावित है इसमें से? भारत का कौन सा तट उग्र उष्णकटिबंधीय चक्रवातों से सबसे ज़्यादा प्रभावित है? तो फ्रेंड्स यह जो है कौन सा है? तो यह कोरोमंडल है। कोरोमंडल राइट आंसर हो जाएगा कोरोमंडल तट, ठीक है। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कि जब बहता पानी चिकनी मिट्टी को काटता है और गहरे चैनल बनाता है तो क्या होता है? जब बहता पानी चिकनी मिट्टी को काटता है और गहरे चैनल बनाता है तो क्या होता है? तो देखिए जब बहता पानी चिकनी मिट्टी को काटता है और गहरे चैनल बनाता है तो उसको हम लोग बोलते हैं गली इरोजन, गली कटाव, गली इरोजन बोलते हैं इसको, ठीक है ना। इसको हम लोग अंग्रेजी में गली इरोजन बोलते हैं, ठीक है। और गली इरोजन चंबल बेसिन में पाया जाता है, जहाँ इसको हम लोग खड्ड बोलते हैं, जहाँ पर इसको खड्ड कहा जाता है, ठीक है। चलो उसके बाद देखिए निम्नलिखित में से कहाँ अक्टूबर और नवंबर के महीने में भारी वर्षा होती है? अक्टूबर और नवंबर के महीने में कहाँ पर भारी वर्षा होती है? तो फ्रेंड्स ये होती है कहाँ पर? कोरोमंडल तट पर, ठीक है ना, कोरोमंडल तट पर होती है। देखिए उत्तर पूर्वी मानसून उत्तर पूर्व दिशा से भारत में प्रवेश करता है और उत्तर पूर्वी मानसून के कारण ही कोरोमंडल तट पर अक्टूबर और नवंबर के महीने में भारी वर्षा होती है। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे कि फलों एवं सब्जियों की खेती क्या कहलाती है? फलों एवं सब्जियों की खेती। इसी प्रकार से मैंने आपको हिस्ट्री, साइंस में physics, chemistry, biology, political science सब कुछ मैंने कवर कराया हुआ है। बिहार हिस्ट्री, बिहार Geography भी मैंने कराया हुआ, मॉडर्न हिस्ट्री करा दिया है, ठीक है। तो फ्रेंड्स इसको हम लोग क्या बोलते हैं? इसको हम लोग बोलते हैं बागवानी, ठीक है ना। चलिए कांटेदार जंगल नहीं पाए जाते हैं, बताइए कांटेदार जंगल नहीं पाए जाते हैं। सब लोग आंसर कमेंट करिए, कांटेदार जंगल नहीं पाए जाते हैं कहाँ पर, बताइए। तो देखिए फ्रेंड्स कांटेदार जंगल शुष्क क्षेत्रों में पाए जाते हैं और इस प्रकार के जो जंगल हैं ये राजस्थान, पंजाब, हरियाणा, पश्चिमी घाट, दक्कन के पठार, शुष्क क्षेत्र और गुजरात के पूर्वी ढलानों पर पाए जाते हैं। और इन जंगलों की कुछ महत्वपूर्ण वृक्षों की बात करते हैं तो कैक्टस, खैर, बबूल, ककीर ये सब होते हैं। तो यहाँ पर देखिए कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु में ये पाया जाता है, इसीलिए यहाँ पर राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर ई होगा, उपयुक्त में से कोई भी नहीं, ठीक है ना। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य में सबसे अधिक लेटराइट मिट्टी है?
सबसे अधिक किस राज्य में लेटराइट मिट्टी है? तो सबसे ज़्यादा लेटराइट मिट्टी जो है इसमें से किस राज्य में है फ्रेंड्स? तो ये मेघालय में है। मेघालय में सबसे ज़्यादा लेटराइट मिट्टी है, ठीक है ना। इस चीज़ को आप याद रखिएगा, सबसे ज़्यादा मेघालय में लेटराइट मिट्टी है, ठीक है। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेंगे तो मेघालय राइट आंसर हो जाएगा। देखिए उन्नीस सौ चौवन में किन दो देशों के बीच कोसी सिंचाई एवं जल विद्युत परियोजना समझौता हस्ताक्षर हुआ था? कोसी सिंचाई एवं जल विद्युत परियोजना समझौता उन्नीस सौ चौवन में किन दो देशों के बीच हुआ था? चलिए बताएंगे फ्रेंड्स इसका राइट आंसर क्या होगा। बड़ा ही अच्छा क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो सिंपल सा क्वेश्चन है, भारत और नेपाल के बीच में। चलिए उसके बाद देखिएगा कि आर एल सिंह के वर्गीकरण स्कीम के अनुसार बिहार किस प्रकार के जलवायु प्रदेश में आता है? आर एल सिंह के वर्गीकरण स्कीम के अनुसार बिहार किस प्रकार के जलवायु प्रदेश में आता है? तो ये आता है उपार्द्र संक्रमणकालीन जलवायु प्रदेश में, ठीक है ना। उपार्द्र संक्रमणकालीन, ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी राइट आंसर इसका हो जाएगा। उपार्द्र समशीतोष्ण भी इसको कह सकते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, अगला प्रश्न है हमारा कि सूची दिया गया है, इसको मिलान करना है, ठीक है ना। और यहाँ पर अगर हम बात करते हैं तो चार जो है ये चार है, ठीक है ना, इस तरह से अंग्रेजी वाला ये चार है, ठीक है। चार जो है ना ये आपका हो जाएगा, यहाँ पर देखिए डेल्टा, कंकर जो होगा ये आपका बांगर, ठीक है, कायल जो होगा ये तटीय मैदान, ठीक है ना, और मांड जो होगा ये पंजाब का मैदान, ठीक है। तो इसको अब हम लोग मिला सकते हैं, दो तीन चार और एक, दो तीन चार और एक, दो तीन चार और एक, यानी कि ऑप्शन बी राइट आंसर होगा इसका। चलिए फ्रेंड्स उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सी सहायक नदी ब्रह्मपुत्र से उत्तर दिशा में नहीं मिलती है? देखिए ये सारे BPSC TEACHER का प्रश्न है, नाइन्थ टेंथ में ये पूछा गया है। निम्नलिखित में से कौन सी सहायक नदी ब्रह्मपुत्र से उत्तर दिशा में नहीं मिलती है, बताइए। देखिए फ्रेंड्स ब्रह्मपुत्र से उत्तर दिशा से नहीं मिलती है, ये प्रश्न पूछा गया है। तो देखिए ब्रह्मपुत्र से उत्तर दिशा से मिलने वाली सहायक नदियां सुबनसिरी, मानस, बेलसिरी या बुरोई, बेकी, ये सब हैं। तो इसीलिए इसका राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ई होगा, उपयुक्त में से कोई नहीं। ये नदियां ब्रह्मपुत्र से उत्तर दिशा से मिलने वाली सहायक नदियां हैं और यहाँ पर नहीं पूछा गया है, तो कोई नहीं राइट आंसर होगा इसका। अगला प्रश्न है कि भारत का स्थलाकृत मानचित्र किस संगठन के द्वारा बनाया जाता है? भारत का, और देखिए जो भी मैं आंसर दूंगा, जो आयोग ने आंसर दिया है वही मैं आपको आंसर बताऊंगा। भारत का स्थलाकृत मानचित्र किस संगठन के द्वारा बनाया जाता है? तो फ्रेंड्स यह बनाया जाता है भारतीय सर्वेक्षण के द्वारा, ठीक है ना, भारतीय सर्वेक्षण के द्वारा। भारतीय सर्वेक्षण विभाग का मुख्यालय देहरादून के उत्तराखंड में है, ये भी आप याद रखिएगा। चलिए फ्रेंड्स अगला प्रश्न है हमारा कि निम्नलिखित में से कौन सी एक फलीदार फसल है? इसमें से फलीदार फसल जो है ये आपका कौन सा है? तो दलहन आपका फलीदार फसल हो जाएगा, ठीक है ना, दलहन फलीदार फसल हो जाएगा। और दलहनी फसलें जो होती हैं ये प्रोटीन की अच्छी स्रोत होती हैं, ये चीज़ आपको पता होगा, ठीक है। चलिए उसके बाद देखिएगा कि निम्नलिखित में से कौन से दो चरम स्थान पूर्व पश्चिमी गलियारा से जुड़े हुए हैं? पूर्व पश्चिमी गलियारा और उत्तर दक्षिण गलियारा। देखिए उत्तर दक्षिण गलियारा की बात करते हैं तो श्रीनगर से कन्याकुमारी तक है उत्तर दक्षिण गलियारा, और पूर्व पश्चिम गलियारा जो है ये सिलचर जो कि असम में पड़ता है और पोरबंदर के बीच, गुजरात के बीच है। तो सिलचर और पोरबंदर ये आपका पूर्व पश्चिम गलियारा। और उत्तर दक्षिण गलियारा पूछेगा तो आपका उत्तर दक्षिण में श्रीनगर से कन्याकुमारी, ठीक है ना, इसको आप याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारतवर्ष में वनस्पति एवं जीवों की कितनी प्रजातियां पाई जाती हैं? भारतवर्ष में वनस्पति एवं जीवों की कितनी प्रजातियां पाई जाती हैं? तो देखिए फ्रेंड्स, इक्यासी हज़ार प्रजाति जीवों की और सैंतालीस हज़ार प्रजाति वनस्पतियों की पाई जाती हैं, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न हमारा कि हैदराबाद में दक्षिण पश्चिम मानसून की वापसी का सामान्य तिथि क्या है? हैदराबाद में दक्षिण पश्चिम मानसून की वापसी का सामान्य तिथि क्या है? तो फ्रेंड्स यह तिथि पंद्रह अक्टूबर है, ठीक है ना, पंद्रह अक्टूबर, क्लियर, पंद्रह अक्टूबर है, इसको आप याद रख सकते हैं, पंद्रह अक्टूबर राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए हैदराबाद में दक्षिण पश्चिम मानसून की वापसी की सामान्य तिथि पहले पंद्रह अक्टूबर थी, लेकिन अब इसको चौदह अक्टूबर कर दिया गया है, लेकिन फिर भी पंद्रह अक्टूबर यहाँ से हम राइट आंसर मानेंगे। निम्नलिखित में से किस राज्य में नगरीकरण सर्वाधिक है? सर्वाधिक नगरीकरण जो है ये किस राज्य में है? दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार भारत का नगरीकृत राज्य जो है यह गोवा है, ठीक है। चलिए उसके बाद देखिएगा कि मलनाड क्षेत्र का संबंध जो है निम्नलिखित में से भारत के किस पठार से है मलनाड का? तो इसका संबंध किससे है? देखिए मलनाड का संबंध जो है ये दक्षिण भारत में कर्नाटक के पठार से है और यह पश्चिमी घाट के पश्चिमी और पूर्वी ढलानों को कवर करता है, ठीक है, और इसको कर्नाटक का चेरापूंजी कहा जाता है। तो यहाँ पर देखेंगे तो ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा इसका। देखिए दक्षिणी प्रायद्वीपीय उच्च भूमि किसका भाग है? दक्षिणी प्रायद्वीपीय उच्च भूमि जो है यह किसका भाग है? तो फ्रेंड्स यह भाग है गोंडवाना लैंड का, ठीक है ना, गोंडवाना लैंड का है। और इसमें मध्य प्रदेश, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना तथा महाराष्ट्र आदि के कुछ हिस्से भी शामिल हैं। चलिए अगला प्रश्न हमारा कि भारत के निम्नलिखित थर्मल पावर प्रोजेक्ट को पूर्व से पश्चिम दिशा में व्यवस्थित करना है। पूर्व से पश्चिम दिशा में आपको व्यवस्थित करना है। तो यहाँ पर आप देखेंगे तो पूर्व से पश्चिम जाना है, तो सबसे पहले आपका हो जाएगा इसमें से नामरूप, ठीक है, नामरूप असम में है। उसके बाद आपका आ जाएगा ओबरा। ओबरा कहाँ पर है? तो ये ये उत्तर प्रदेश में है, ठीक है, सोनभद्र में। उसके बाद आपका हो जाएगा पारीछा। पारीछा कहाँ पर है? तो पारीछा भी उत्तर प्रदेश में, झांसी में है। और कोटा ये राजस्थान में है। तो इस तरह से आपका ये पूर्व से पश्चिम के क्रम में हुआ। तो चार, उसके बाद तीन, सॉरी दो, उसके बाद तीन, फिर चार और एक। तो यानी कि ऑप्शन सी यहाँ पर राइट आंसर होगा इसका, ठीक है। चलिए देखिए, केरल की जो शांत घाटी है, साइलेंट वैली है, संरक्षित है क्योंकि, क्योंकि अच्छा शांत वैली जो है ये केरल में है, याद रखिएगा, ठीक है ना, साइलेंट वैली। और फूलों की घाटी कहाँ पर है? उत्तराखंड में है, क्योंकि इसमें पौधे और जानवरों की बहुत ही दुर्लभ प्रजातियां पाई जाती हैं। ऑप्शन ए यहाँ पर राइट आंसर होगा। उसके बाद देखिएगा कि भारत का कौन सा राज्य मोटा अनाज का सबसे बड़ा उत्पादक है? भारत का कौन सा राज्य मोटा अनाज का सबसे बड़ा उत्पादक है? तो मोटा अनाज का सबसे बड़ा उत्पादक जो है ये राजस्थान है, ठीक है ना, राजस्थान है। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा? निम्नलिखित में से अगर पूछा जाएगा तो आपका राजस्थान हो जाएगा, ठीक है। वैसे कर्नाटक, राजस्थान और महाराष्ट्र याद रखिएगा। चलिए, निम्नलिखित में से कौन सी जायद फसल है इसमें से? तो जायद फसल आपका कौन सा होगा बताइए? जायद फसल इसमें से आपका तरबूज, खरबूज, खीरा, ककड़ी, ये सब जायद फसल है। देखिए, हिमालयी भूरा भालू, एशियाई जंगली भैंसें, रेगिस्तानी लोमड़ी किसके उदाहरण है? तो फ्रेंड्स ये उदाहरण है किसके? दुर्लभ प्रजाति के, ठीक है ना, ये दुर्लभ प्रजाति के उदाहरण है। उसके बाद देखिए गंडक का दूसरा नाम पूछा गया है, तो गंडक का दूसरा नाम जो है ये क्या है? तो नारायणी है, ठीक है ना, नारायणी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। और गंडक के बारे में बात करते हैं तो गंडक नदी जो है यह नेपाल हिमालय के अन्नपूर्णा पर्वत और धौलागिरी श्रेणी के समीप से निकलती है और पटना के पहलीजा घाट के निकट गंगा नदी में यह मिल जाती है, ठीक है। चलो उसके बाद देखिएगा निम्नलिखित में से कौन से राष्ट्रीय उद्यान वन्यजीव अभ्यारण्य बिहार में है? सिंपल सा क्वेश्चन है। तो बिहार में आप देख सकते हैं वाल्मीकि राष्ट्रीय उद्यान है और भीम बांध वन्यजीव अभ्यारण्य है। भीम बांध जो है मुंगेर में है और वाल्मीकि पश्चिम चंपारण में पड़ता है। इसलिए ऑप्शन नंबर यहाँ पर इसका एक और चार हो जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर बी में है, ठीक है। चलिए यहाँ पर देखिएगा अगला, यहाँ पर जो गजनेर है ये राजस्थान में है और दुधवा उत्तर प्रदेश में है, ठीक है। गजनेर वन्यजीव अभ्यारण्य राजस्थान में है और दुधवा उत्तर प्रदेश में है। चलो उसके बाद देखिएगा कि स्वर्णरेखा नदी निम्नलिखित में से किस गांव के समीप से निकलती है? स्वर्णरेखा नदी जो है यह निकलती है आपके नगरी, ठीक है ना, नगरी के समीप से, नगरी राइट आंसर हो जाएगा। और स्वर्णरेखा नदी पर ही हुंडरू जलप्रपात है, हुंडरू जलप्रपात, हुंडरू जलप्रपात याद रखिएगा।
चलिए फ्रेंड्स, उसके बाद देखिए निम्नलिखित में से कौन सा समुद्री जैव विविधता के दृष्टिकोण से दुनिया का सबसे समृद्ध क्षेत्र है, जिसमें ज्वार, नदमुख, समुद्र तट, निकट तटीय पर्यावरण के जंगल, समुद्री घास, प्रवाल भित्तियाँ, नमक दलदल और मैनग्रोव के साथ 21 द्वीप शामिल हैं। 21 द्वीप शामिल हैं, ये आपसे पूछा जा रहा है। बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा? तो फ्रेंड्स ये आपका कौन सा है? ये मन्नार की खाड़ी बायोस्फीयर रिजर्व है। मन्नार की खाड़ी बायोस्फीयर रिजर्व है, ठीक है ना, इस चीज़ को आप ध्यान रखिएगा। चलिए अगला प्रश्न कर लेंगे कि उत्तराखंड का कौन सा जिला तिब्बत से नहीं लगा है? उत्तराखंड का कौन सा जिला तिब्बत से नहीं लगा हुआ है? तो फ्रेंड्स ये अल्मोड़ा है, ठीक है ना, अल्मोड़ा है। चलिए अगला प्रश्न कर लेंगे अब हम लोग। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत विस्तृत है। देखिए भारत विस्तृत है, ध्यान से सुनिएगा। पहले मैं आपको इसका राइट आंसर बताता हूँ। इसका राइट आंसर होगा उपयुक्त में से कोई नहीं। भारत की मुख्य भूमि का विस्तार उत्तर पूर्वी गोलार्ध में, भारत की मुख्य भूमि का विस्तार उत्तर पूर्वी गोलार्ध में आठ डिग्री चार मिनट उत्तर से सैंतीस डिग्री छः मिनट उत्तरी अक्षांश और अड़सठ डिग्री सात मिनट पूर्व से संतानवे डिग्री पच्चीस मिनट पूर्वी देशांतर के मध्य है, ठीक है ना। और कर्क रेखा भारत के लगभग बीचों बीच से होकर के गुजरती है, इसे भी आप ध्यान रखेंगे। और भारत का कुल क्षेत्रफल अगर पूछा जाए तो भारत का क्षेत्रफल बत्तीस लाख सतासी हज़ार दो सौ बत्तीस लाख सतासी हज़ार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर है, इसे भी आप याद रखिएगा, ठीक है ना। चलिए तो option number D right answer होगा इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत का क्षेत्रफल संसार के क्षेत्रफल का दो दशमलव चार प्रतिशत है, परंतु इसकी जनसंख्या पूछा गया है, बताइए। तो देखिए भारत का क्षेत्रफल अभी मैंने आपको बताया था कि बत्तीस हज़ार, बत्तीस लाख सतासी हज़ार, बत्तीस लाख सतासी हज़ार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर है, जो संसार के समस्त क्षेत्रफल के स्तरीय भाग का लगभग दो दशमलव चार प्रतिशत है, ठीक है। अभी वर्तमान समय की बात करते हैं, ये प्रश्न 1994 का है, आप देख सकते हैं। अगर वर्तमान समय की हम बात करते हैं तो देखिए सत्रह दशमलव पाँच प्रतिशत, सत्रह दशमलव पाँच प्रतिशत, ठीक है ना। 2000 जनगणना के, 2011 के जनगणना के अंतिम आंकड़ों के अनुसार सत्रह दशमलव पाँच प्रतिशत जनसंख्या जो है यह निवास कर रही है संपूर्ण विश्व की। तो यहाँ पर ऑप्शन सत्रह दशमलव पाँच होना चाहिए था। तो उस समय चूँकि ये क्वेश्चन उन्नीस सौ चौरानवे का है और उस समय 1990 तक की जनसंख्या के आधार पर यह प्रश्न था, तो उस समय सोलह दशमलव पाँच एक था, साढ़े सोलह, तो लगभग सत्रह इसका आंसर दिया गया है, लेकिन अब आपको साढ़े सत्रह मान करके चलना है। चलिए, भारतीय प्रमाणिक समय I S T एवं ग्रीनविच माध्य समय जी एम टी में अंतर पाया जाता है। देखिए भारतीय मानक समय यानी कि इंडियन स्टैंडर्ड टाइम साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर से लिया गया है, ये आपको याद होगा।
ठीक है ना, क्लियर, ये चीज़ आपको याद होगा। और यह देशांतर रेखा प्रयागराज के निकट नैनी से होकर गुजरती है, यानी कि इलाहाबाद के, और भारतीय मानक समय ग्रीनविच माध्य टाइम जो है उससे साढ़े पाँच घंटा आगे है। तो यहाँ पर देखिए साढ़े पाँच घंटा आगे हो जाएगा, option number B correct answer हो जाएगा। ठीक है, चलिए फ्रेंड्स, उसके बाद देखिएगा कि भारत और चीन के बीच सीमा रेखा को क्या कहा जाता है। भारत और चीन के बीच की जो सीमा रेखा है इसको कहा जाता है मैकमोहन रेखा, ठीक है ना, मैकमोहन रेखा कहा जाता है। और भारत और पाकिस्तान के बीच जो सीमा रेखा है उसको हम लोग रेड क्लिफ रेखा बोलते हैं, ठीक है ना, रेड क्लिफ रेखा। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हुंडरू जलप्रपात निर्मित है। तो अभी मैंने आपको बताया था कि हुंडरू जलप्रपात जो है यह किस नदी पर है, अभी थोड़ी देर पहले मैंने आपको बताया था फ्रेंड्स। तो देखिए हुंडरू जलप्रपात जो है यह स्वर्ण रेखा नदी पर है, स्वर्ण रेखा राइट आंसर हो जाएगा, स्वर्ण रेखा नदी पर स्थित है। चलिए अगला प्रश्न है हमारा कि भारत की सर्वोच्च चोटी कौन सी है, भारत की सर्वोच्च चोटी कौन सी है। चलिए मैं चाहता हूं फ्रेंड्स कि इसका आंसर आप लोग मुझे कमेंट करके बताइए कि भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है, ठीक है ना। संसार की तो पता है एवरेस्ट है, भारत की बताइएगा आप। चलिए उसके बाद देखिएगा कि हिमालय में हिमरेखा निम्न के बीच होती है, हिमालय में हिमरेखा जो है यह निम्न के बीच होती है। तो देखिए हिमालय के विभिन्न भागों में हिमरेखा यानी कि जो स्नो लाइन है, स्नो लाइन, ठीक है ना, यहाँ मैं लिख देता हूँ स्नो लाइन जो है, इनकी ऊंचाइयाँ भिन्न भिन्न पाई जाती हैं, परंतु एक औसत हिमरेखा की ऊंचाइयाँ उत्तरी भाग पर पचपन सौ से छः हज़ार मीटर, मैं यहाँ पर लिखता हूँ, ठीक है ना, उत्तरी भाग में पचपन सौ से छः हज़ार मीटर, ठीक है। और महान हिमालय के दक्षिणी भाग पर पैंतालीस सौ से छः हज़ार मीटर पाई जाती हैं, ठीक है। इसी प्रकार पश्चिमी हिमालय की औसत हिमरेखा अंठावन सौ से लेकर के पूर्वी हिमालय में तैंतालीस सौ मीटर पाई जाती है, ठीक है। तो एक हम यहाँ से प्रश्न में देखेंगे कि हिमरेखा निम्न के बीच होती है, तो यहाँ पर देखिए न्यूनतम तैंतालीस सौ है और अधिकतम छः हज़ार है, यानी कि तैंतालीस सौ से छः हज़ार मीटर के बीच में, तैंतालीस सौ से छः हज़ार मीटर पूर्व में है। ऑप्शन ए यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा इसका। चलिए देखिए हिमालय का पर्वत पदीय प्रदेश है, हिमालय का पर्वत पदीय प्रदेश है, तो देखिए यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा आपका शिवालिक। हिमालय का पर्वत पदीय प्रदेश शिवालिक श्रेणी के दक्षिण भाग पर स्थित है, ठीक है ना। और शिवालिक हिमालय की सबसे दक्षिणी पर्वत श्रेणी है, इसे भी आप याद रखिएगा, ठीक है। शिवालिक के उत्तरी ढालों तथा लघु हिमालय के दक्षिणी ढालों के मध्य अनेक चौरस तल वाली संरचना घाटियां स्थित हैं। शिवालिक राइट आंसर हो जाएगा। देखिए शिवालिक श्रेणी का निर्माण हुआ है, शिवालिक श्रेणी का निर्माण जो हुआ है यह हुआ है किस युग में, तो यह सेनोजोइक युग में हुआ है, सेनोजोइक महाकल्प में हुआ है। तो यहाँ पर देखेंगे तो option number D right answer हो जाएगा, ठीक है।
देखिए अगला प्रश्न है कि भारत के अतिरिक्त प्रायद्वीपीय पर्वत निर्मित हुए हैं। भारत के अतिरिक्त प्रायद्वीपीय पर्वत निर्मित हुए हैं, तो भारत के अतिरिक्त प्रायद्वीपीय पर्वत जो है यह सेनोजोइक महाकल्प में निर्मित हुए हैं, ठीक है ना। तो इसका भी right answer option number D होगा। उसके बाद देखिए छोटा नागपुर पठार है, छोटा नागपुर पठार है, बताएंगे राइट आंसर। देखिए छोटा नागपुर पठार जो है बताइए, तो फ्रेंड्स यह जो है एक अग्र गंभीर है। पठार में ढाल तीव्र स्कार्पों के रूप में पाए जाते हैं। यह जो पठार है इसमें ढाल तेज स्कार्पों के रूप में पाए जाते हैं, अतः यह क्या है, एक अग्र गंभीर है, तो यह एक अग्र गंभीर है। उसके बाद देखिए निम्न में से कौन सा मेघालय पठार का अंश नहीं है? मेघालय पठार का अंश नहीं है। चलिए बताइएगा राइट आंसर क्या होगा। तो देखिए इसमें से अगर हम बात करते हैं तो मेघालय पठार का जो अंश नहीं है यह आपका भुवन पहाड़ियाँ नहीं है। भुवन पहाड़ियाँ जो है यह असम के बराक घाटी में स्थित है, जो पूर्वोत्तर हिमालय का भाग है। जबकि यहाँ पर देखिए गारो पहाड़ी, खासी पहाड़ी और जयंतिया पहाड़ी ये आपके मेघालय पठार के भाग हैं। तो option number A right answer हो जाएगा भुवन पहाड़ियाँ। चलिए उसके बाद देखिए इल्मेनाइट जो कि भारतीय तटरेखा के साथ व्यापक रूप से वितरित है का खनिज है इल्मेनाइट। तो इल्मेनाइट जो है यह आपका टाइटेनियम का है, ठीक है ना, टाइटेनियम क्या है इल्मेनाइट, ठीक है। चलिए इसको याद रखिएगा। तो यहाँ पर देखिए टाइटेनियम हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि महाराष्ट्र एवं कर्नाटक के पश्चिमी घाट क्या कहलाते हैं? महाराष्ट्र एवं कर्नाटक के, कर्नाटक में जो है पश्चिमी घाट क्या कहलाते हैं? तो फ्रेंड्स देखिए इनको हम लोग क्या बोलते हैं, सह्याद्री बोलते हैं। पश्चिम घाट को महाराष्ट्र, गोवा और कर्नाटक में सह्याद्री के नाम से जाना जाता है, ठीक है ना, सह्याद्री के नाम से। तो ये सह्याद्री राइट आंसर हो जाएगा। देखिए जवाहर सुरंग का निर्माण निम्नलिखित में से किस दर्रे के अंतर्गत किया गया है? जवाहर सुरंग का निर्माण, जवाहर सुरंग का निर्माण निम्न में से किस दर्रे के अंतर्गत किया गया है? तो देखिए जवाहर सुरंग का निर्माण जो किया गया है फ्रेंड्स यह किया गया है बनिहाल दर्रे में, ठीक है ना। जवाहर सुरंग या बनिहाल सुरंग एक सड़क सुरंग है जिसका निर्माण जम्मू और कश्मीर के निचले हिमालय की पीर पंजाल श्रेणी में बनिहाल दर्रे के अंतर्गत किया गया है, ठीक है ना। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी राइट आंसर होगा इसका। निम्नलिखित में से किस पहाड़ी पर पूर्वी घाट और पश्चिमी घाट से मिलता है? पूर्वी घाट पश्चिमी घाट से मिलता है, यानी कि पूर्वी घाट और पश्चिमी घाट का मिलन बिंदु आप कह सकते हैं। तो फ्रेंड्स यह कौन सा है बताइए, राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर बताइए इसका। तो फ्रेंड्स ये आपका हो जाएगा नीलगिरी की पहाड़ी। अच्छा नीलगिरी की पहाड़ी की सबसे ऊंची चोटी मैंने आपको बताया था डोडा बेटा है, ठीक है ना। नीलगिरी पहाड़ी को ब्लू माउंटेन भी कहा जाता है और डोडा बेटा जो है इसकी सबसे ऊंची चोटी है और दक्षिण भारत की दूसरी सबसे ऊंची चोटी है डोडा बेटा, ठीक है ना, डोडा बेटा।
चलिए उसके बाद देखिएगा कि निम्नलिखित पर्वत श्रेणियों में से कौन गंगा के मैदान एवं दक्कन पठार को विभाजित करता है। निम्नलिखित पर्वत श्रेणियों में से कौन गंगा के मैदान एवं दक्कन पठार को विभाजित करता है, बताइए। तो फ्रेंड्स यह आपका विंध्याचल श्रेणी है। विंध्याचल पर्वत श्रेणी दक्षिण में मध्य उच्च भूमि और उत्तर पश्चिम में अरावली से घिरी है और यह पर्वत श्रेणी गंगा के मैदान और दक्कन के पठार को विभाजित करती है। तो यहाँ पर देखिए विंध्याचल श्रेणी होगा। उसके बाद देखिए निम्नलिखित नदियों में से कौन पूर्व की ओर प्रवाहित नहीं होती हैं? पूर्व की ओर प्रवाहित नहीं होती हैं, बताइए। निम्नलिखित नदियों में से कौन पूर्व की ओर प्रवाहित नहीं होती हैं, बताएंगे। राइट आंसर इसका क्या होगा? तो देखिए इसमें से अगर हम बात करते हैं तो ध्यान से सुनिएगा, गोदावरी एवं कृष्णा दोनों नदियां, ठीक है ना, गोदावरी और यहाँ पर देखिए कृष्णा दिया गया है, दोनों नदियां दक्षिण भारत की नदियां हैं जो पश्चिम से पूर्व की ओर प्रवाहित होती हैं और ये दोनों नदियां बंगाल की खाड़ी में गिरती हैं। जबकि नर्मदा और गंगावली, नर्मदा और गंगावली नदियां ये पूर्व से पश्चिम की ओर प्रवाहित होती हैं और ये अरब सागर में गिरती हैं, ठीक है, इसलिए यहाँ पर ऑप्शन ई यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि भीमा नदी निम्नलिखित में से किस नदी की उपनदी है, यानी कि सहायक नदी है। भीमा नदी, भीमा नदी जो है यह किसकी उपनदी है? तो भीमा नदी कृष्णा नदी की सहायक नदी है और कृष्णा नदी की और भी सहायक नदी हैं, कोयना, घाटप्रभा, मालप्रभा, तुंगभद्रा, मूसी, ये सब जो है कृष्णा की हैं, ठीक है। ऑप्शन ए राइट आंसर होगा। देखिए निम्नलिखित में से कौन सी भारत में प्रायद्वीपीय नदी प्रणाली की विशेषता है? प्रायद्वीपीय नदी प्रणाली की विशेषता है, बताएंगे इसका राइट आंसर क्या होगा। तो देखिए यहाँ पर राइट आंसर मैं आपको बताता हूँ, ऑप्शन एक और ऑप्शन तीन होगा, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर होगा एक और तीन। प्रायद्वीपीय नदियाँ केवल वर्षा से ही जल प्राप्त करती हैं, बिल्कुल सही है। और इन नदियों के छोटे बेसिन और जल ग्रहण क्षेत्र हैं, ये भी सही है, ठीक है। इस चीज़ को आप याद रखिएगा, क्लियर। और देखिए ये नदियाँ युवा वलित पर्वतों से होकर के बहती है और अभी, अभी भी युवा अवस्था में नहीं, युवा अवस्था में ये अभी नहीं है, अभी ये प्रौढ़ावस्था में है, अभी ये अपनी प्रौढ़ावस्था में है, ठीक है ना। अभी ये क्या है, अपनी, अपनी प्रौढ़ा, प्रौढ़ावस्था में है, ठीक है। चलिए तो ये वाला गलत है आपका, पहला और तीसरा यानी कि एक और तीन राइट आंसर होगा इसका। देखिए काली मिट्टी के लिए निम्नलिखित में से किस शब्दावली का प्रयोग होता है? तो मैंने आपको बताया है कि काली मिट्टी को हम लोग रेगुर मिट्टी भी बोलते हैं, ठीक है। काली मिट्टी के बारे में मैंने आपको डिटेल से बताया भी है, इसमें कपास की खेती की जाती है, ठीक है। तो यहाँ पर रेगुर राइट आंसर होगा।
चलिए उसके बाद देखिएगा कि निम्नलिखित राज्यों में से किसमें तांबा अयस्क का सबसे बड़ा भंडार है। तांबा अयस्क का सबसे बड़ा भंडार जो है ये कहाँ पर है? तो ताम्र अयस्क का सबसे बड़ा भंडार राजस्थान में है, ठीक है ना, राजस्थान में है, याद रखिएगा राजस्थान में है, राजस्थान राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखिएगा कि पूर्वी उत्तर प्रदेश और बिहार के भाग निम्नलिखित मैदानों में से किसमें सम्मिलित हैं? पूर्वी उत्तर प्रदेश और बिहार के भाग निम्नलिखित मैदानों में से किसमें सम्मिलित हैं? तो फ्रेंड्स यह सम्मिलित है मध्य गंगा मैदान में, मध्य गंगा मैदान में यह सम्मिलित है, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सोमेश्वर श्रेणी निम्नलिखित पर्वत श्रेणी में से किसका एक भाग है? सोमेश्वर श्रेणी, सोमेश्वर श्रेणी, देखिए सोमेश्वर श्रेणी जो है यह शिवालिक श्रेणी या बाह्य उप हिमालय का एक भाग है, ठीक है, इस चीज़ को आप याद रखिएगा। तो यहाँ पर देखिएगा आपका शिवालिक श्रेणी option number D correct answer इसका हो जाएगा, ठीक है। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेंगे। अगला प्रश्न है हमारा कि कन्याकुमारी से सटी पहाड़ियाँ हैं, कन्याकुमारी से जो सटी पहाड़ी है ये कौन सी पहाड़ी है? तो फ्रेंड्स ये कार्डमम की पहाड़ियाँ हैं, यानी कि इलायची की पहाड़ी इसको कहा जाता है, कार्डमम की पहाड़ी, ठीक है, इस चीज़ को आप याद रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलिए फ्रेंड्स उसके बाद हम लोग अगला प्रश्न कर लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि क्षेत्रफल के क्रम में भारत के तीन बड़े राज्य, ठीक है, तो सबसे बड़ा आपको पता है ना कि राजस्थान है, फिर मध्य प्रदेश है और फिर महाराष्ट्र है, तो ऑप्शन ए यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए फ्रेंड्स उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत के निम्नलिखित भागों में द्रविडियन प्रजाति मुख्यतः कहाँ संकेंद्रित है? द्रविडियन प्रजाति जो है ये कहाँ संकेंद्रित है? तो ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स ये संकेंद्रित कहाँ पर है? मुख्य रूप से दक्षिण भारत में, ठीक है ना, मुख्य रूप से ये भारत के दक्षिणी भाग में संकेंद्रित हैं और ये द्रविड़ भाषा परिवार से संबंधित हैं, ठीक है। इनमें तमिल, कन्नड़, मलयालम, तेलुगु ये सब प्रमुख है, क्लियर। चलिए तो यहाँ पर राइट आंसर दक्षिण भारत हो जाएगा। भील जाति जो है कहाँ पाई जाती है? भील जाति बताइए, भील जाति जो है ये पाई जाती है कहाँ पर? तो गुजरात में भी, मध्य प्रदेश में भी, छत्तीसगढ़ में भी, महाराष्ट्र में भी, आंध्र प्रदेश में भी ये सब पाई जाती हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पर आप देखेंगे महाराष्ट्र दिया गया है। निम्नलिखित में से जनजाति और राज्य की कौन सी जोड़ी सही नहीं है? तो यहाँ पर देखिएगा भील आपका, मैंने आपको बताया था कि ये सब गुजरात में भी पाई जाती है, मध्य प्रदेश में, छत्तीसगढ़ में, ठीक है, तो ये सही है। गद्दी हिमाचल प्रदेश में सही है, कोटा तमिलनाडु में, टोडा जो है ये केरल में नहीं, टोडा भी तमिलनाडु ही होगा, ठीक है, तमिलनाडु ही होगा। तो ये वाला सुमेलित नहीं है, ऑप्शन डी राइट आंसर इसका होगा।
देखिए, भारत में जिन क्षेत्रों में शुष्क भूमि कृषि की जाती है उनमें वार्षिक वर्षा कितना सेंटीमीटर से कम होती है? कितना सेंटीमीटर से बताइए। भारत के जिन क्षेत्रों में शुष्क भूमि कृषि की जाती है उनमें वार्षिक वर्षा कितना सेंटीमीटर से कम होती है? शुष्क एवं अर्धशुष्क भाग जहां औसत वार्षिक वर्षा 75 सेंटीमीटर से कम होती है वहां की जाने वाली खेती शुष्क भूमि कृषि कहलाती है, ठीक है ना। और भारत के प्रायद्वीपीय पठार के वृष्टि छाया प्रदेश में शुष्क कृषि की जाती है, तो 75 सेंटीमीटर से कम होती है। देखिए, थार मरुस्थल की सिंचाई करने वाली इंदिरा नहर, इंदिरा गांधी नहर का उद्गम स्थल है। इंदिरा गांधी नहर के बारे में मैंने आपको बताया था ना, ठीक है। तो फ्रेंड्स ये हरिके बैराज से निकलती है, ठीक है ना, हरिके बैराज से। ऑप्शन सी राइट आंसर होगा इसका। उसके बाद देखिए, भारत के निम्नलिखित क्षेत्रों में कहाँ उष्णकटिबंधीय आर्द्र सदाबहार वन नहीं उगते हैं? देखिए प्रश्न में नहीं पूछ लिया गया है। भारत के निम्नलिखित क्षेत्रों में से कहाँ उष्णकटिबंधीय आर्द्र सदाबहार वन नहीं उगते हैं? तो देखिए, आर्द्र उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन अगर हम बात करते हैं तो इनका विकास पश्चिमी घाट के पश्चिमी ढाल पर, केरल, कर्नाटक, उत्तर पूर्वी पहाड़ी और अंडमान निकोबार द्वीप समूह पर हुआ है, ठीक है ना। पूर्वी घाट पर नहीं हुआ है, इसलिए ऑप्शन ए राइट आंसर इसका होगा। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेंगे कि दंडकारण्य में इंद्रावती, सबरी किसकी सहायक नदियां हैं? इंद्रावती और सबरी किसकी सहायक नदियां हैं बताइएगा। तो ये गोदावरी नदी की, ठीक है ना, गोदावरी की राइट आंसर हो जाएगा, गोदावरी राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, गोदावरी करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए, निम्नलिखित में से कौन सी वायुमंडलीय विशेषता भारतीय ग्रीष्म मौसम मानसून के प्रदर्शन से संबद्ध है? कौन सी वायुमंडलीय विशेषता भारतीय ग्रीष्म मानसून के प्रदर्शन से संबद्ध है? देखिए, भारतीय वायुमंडलीय विशेषताएं भारतीय ग्रीष्म मानसून से मानसून के जो प्रदर्शन से संबद्ध है वो आपका उष्णकटिबंधीय पूर्वी जेट स्ट्रीम है। उसके बाद आपका I T C Z है, I T C Z यहाँ पर आप देख सकते हैं, ठीक है ना। इसको हम लोग उष्णकटिबंधीय अभिसरण क्षेत्र बोलते हैं। इसका घिसकना है और तिब्बती उच्च और ला नीना है, ठीक है ना। तो इसमें से right answer option number E हो जाएगा, ठीक है ना, एक से अधिक। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मणिपुर की मध्य घाटी में संकेंद्रित गैर अनुसूचित लोगों को कहा जाता है। मणिपुर की, मणिपुर की मध्य घाटी में संकेंद्रित गैर अनुसूचित लोग, गैर अनुसूचित लोग, ठीक है ना, इनको क्या कहा जाता है? इनको मैतई कहा जाता है, मैतई कहा जाता है, ठीक है ना, मैतई कहा जाता है। इस चीज़ को याद रखिएगा, ठीक है। कुकी एक जनजातीय समूह है, मूल रूप से मणिपुर में पाई जाती है कुकी, ठीक है। मिजोरम और असम जैसे पूर्वोत्तर राज्य में रहने वाली कई जनजातियां और भी शामिल हैं, इस चीज़ को आप ध्यान रखेंगे। ऑप्शन ए यहाँ पर राइट आंसर होगा। देखिए, निम्नलिखित नगरों में अलकनंदा एवं भागीरथी कहाँ मिलकर के गंगा नदी बनाती हैं?
बताइए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बताएंगे फ्रेंड्स कि निम्नलिखित नगरों में अलकनंदा और भागीरथी कहाँ मिलकर के गंगा नदी बनाती हैं? तो फ्रेंड्स ये बनाती है कहाँ पर? देवप्रयाग में। कहाँ पर? देवप्रयाग में, ठीक है, देवप्रयाग राइट आंसर हो जाएगा। चलिए उसके बाद देखिएगा कि भारत में यरलुंग जंगबो नदी को किस नाम से जाना जाता है? भारत में यरलुंग जंगबो नदी को किस नाम से जाना जाता है? तो फ्रेंड्स इसको हम लोग ब्रह्मपुत्र नदी के नाम से जानते हैं, ठीक है। और यह नदी तिब्बत में सांगपो और बांग्लादेश में जमुना कहलाती है, ठीक है ना, इस चीज़ को आप याद रखिएगा। देखिए निम्नलिखित में से कौन सी नदियाँ बंगाल की खाड़ी में गिरती हैं? बंगाल की खाड़ी में कौन सी नदी गिरती है इसमें से? तो आप देखेंगे फ्रेंड्स यहाँ पर गंगा, ब्रह्मपुत्र, गोदावरी ये बंगाल की खाड़ी में, महानदी, कृष्णा, कावेरी ये भी बंगाल की खाड़ी में गिरती हैं। तो ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा, ए और बी। नर्मदा, ताप्ती ये सब आपको पता है कि अरब सागर में गिरने वाली नदियां हैं, ठीक है ना, तो ये नहीं होगा। देखिए निम्नलिखित में से गंगा नदी घाटी का भाग कौन सी उपनदी है? गंगा नदी घाटी का भाग इसमें से कौन सी उपनदी है बताइए। तो देखिए बराकर और उत्तरी कोयल, बराकर और उत्तरी कोयल, ठीक है ना, बराकर और उत्तरी कोयल, ठीक है ना, बराकर और उत्तरी कोयल गंगा नदी घाटी की उपनदियां हैं। तो इस प्रकार से ऑप्शन ई राइट आंसर होगा एक से अधिक, ठीक है, ऑप्शन ई राइट आंसर होगा एक से अधिक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेंगे। अगला प्रश्न हमारा कि सोन और गंगा नदी का संगम बिहार के किस जिले में स्थित है? सोन और गंगा का संगम, सोन और गंगा का संगम जो होता है ये पटना में होता है, ठीक है। चलिए उसके बाद देखिएगा कि निम्नलिखित में से कौन सा शहर गंगा नदी के किनारे स्थित नहीं है? गंगा नदी के किनारे स्थित इसमें से कौन सा नहीं है? देखिए फतेहपुर, भागलपुर, कानपुर गंगा के किनारे हैं। उत्तरकाशी नहीं है, ठीक है ना, उत्तरकाशी नहीं है, ठीक है, उत्तरकाशी का संबंध भागीरथी से है न कि गंगा से, तो यहाँ पर उत्तरकाशी राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए उसके बाद देखिएगा कि भारत के निम्नलिखित में से कौन सी नदी घाटी कोयले के भंडारों से समृद्ध है? कौन सी नदी घाटी जो है ये कोयलों के भंडार से समृद्ध है? देश का लगभग जो है अधिकांश प्रतिशत जो है कोयला का भंडार, इसका उत्पादन गोंडवाना कोयला क्षेत्र में होता है, ठीक है ना। और गोंडवाना तंत्र का जो प्रमुख कोयला क्षेत्र है वो दामोदर घाटी कोयला क्षेत्र है, सोन घाटी कोयला क्षेत्र है, महानदी घाटी कोयला क्षेत्र है, ठीक है ना। तो उसके बाद वर्धा कोयला क्षेत्र है, राजमहल कोयला क्षेत्र है, तो ये सब याद रखिएगा। तो ऑलरेडी इसमें से एक से अधिक राइट आंसर हो जाएगा क्योंकि महानदी, दामोदर, सोन ये सब यहाँ पर दिया गया है। चलिए उसके बाद देखिएगा कि भारत के, भारत में चीनी उद्योग के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? क्योंकि ये प्रश्न देखिए पूछा कब किया गया है, तो ये प्रश्न 2023 में ही पूछा गया है। और प्रश्न है कि उत्तर प्रदेश चीनी का दूसरा सबसे बड़ा उत्पादक है, ठीक है। उसके बाद क्या वजन कम करने वाला उद्योग है या वजन कम करने वाला उद्योग है? बिल्कुल चीनी उद्योग एक भार ह्रास उद्योग है। महाराष्ट्र देश में अग्रणी चीनी उत्पादक के रूप में उभरा है।
देखिए अगर हम बात करते हैं तो महाराष्ट्र भारत का सबसे बड़ा चीनी उत्पादक राज्य था और उत्तर प्रदेश दूसरे स्थान पर चला गया था। जब ये प्रश्न पूछा गया था उस समय की मैं बात कर रहा हूँ, इसलिए आयोग ने इसका आंसर एक से अधिक माना हुआ है, ठीक है ना। चलिए फ्रेंड्स, उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेंगे कि ग्रीष्म के अंत में पूर्व मानसून वर्षा होती है और जो केरल और कर्नाटक के तटीय क्षेत्रों में एक सामान्य घटना है, इसे स्थानीय रूप से किस नाम से जाना जाता है? इसको स्थानीय रूप से किस नाम से जाना जाता है बताएंगे फ्रेंड्स। इसका राइट आंसर क्या होगा? तो देखिए इसको हम लोग जानते हैं मैंगो सावर्स के रूप में। केरल और कर्नाटक के तटीय क्षेत्रों में मानसून पूर्व वर्षा होती है, जिसे हम लोग मैंगो सावर या आम्र वर्षा बोलते हैं, मैंगो सावर, ठीक है। चलिए, वातावरण मुख्य रूप से किसके द्वारा गर्म होता है? वातावरण मुख्य रूप से किसके द्वारा गर्म होता है? देखिए सूर्य से प्राप्त होने वाली सौर विकिरण में दीर्घ तरंग स्थलीय विकिरण वातावरण को मुख्य रूप से गर्म करता है, दीर्घ तरंग स्थलीय विकिरण। देखिए दंडकारण्य क्षेत्र किस राज्य में स्थित है? दंडकारण्य क्षेत्र जो है यह किस राज्य में स्थित है? तो दंडकारण्य भारत के मध्यवर्ती भाग में स्थित है और यह मुख्यतः उड़ीसा, छत्तीसगढ़, तेलंगाना, महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश में फैला हुआ है, इसलिए एक से अधिक यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। उड़ीसा, छत्तीसगढ़, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, और भी मैंने बताया था आपको महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, ठीक है ना। तो इसको आप आ, नहीं, उड़ीसा, छत्तीसगढ़, तेलंगाना, महाराष्ट्र और आंध्र प्रदेश, ठीक है, मध्य प्रदेश नहीं है इसमें। देखिए भरमौर जनजातीय क्षेत्र किस प्रांत में स्थित है? भरमौर जो है ये हिमाचल प्रदेश में है, ठीक है ना, हिमाचल प्रदेश राइट आंसर हो जाएगा। कश्मीर में पहलगाम किस नदी के किनारे बसा हुआ है? पहलगाम जो है ये किस नदी के किनारे बसा हुआ है? तो देखिए पहलगाम जो बसा हुआ है ये लिद्दर नदी के किनारे है और लिद्दर नदी जो है फ्रेंड्स यह झेलम नदी की सहायक नदी है, ठीक है। चलिए श्रीनगर झेलम के किनारे है। निम्नलिखित में से कौन सी मवेशी नस्ल राजस्थान में नहीं है? राजस्थान में कौन सी मवेशी नस्ल इसमें से नहीं है? तो आप देखेंगे हलीकर, हलीकर जो है ना ये राजस्थान की नहीं है, हलीकर जो है ये कर्नाटक की मवेशी नस्ल है। बाकी देखिए आपका थारपरकर, मराठी और मेवाती ये राजस्थान की है, ठीक है। देखिए निम्नलिखित में से भारत का कौन सा राज्य तांबे का सबसे बड़ा उत्पादक है? उत्पादक था और भंडारण मैंने आपको बताया था। उत्पादक जो है ये आपका मध्य प्रदेश है और मिनरल ईयर बुक जो है 2020 के अनुसार मैं आपको बता रहा हूँ। भारत में तांबे का सर्वाधिक उत्पादन मध्य प्रदेश राज्य में होता है, ठीक है। मलाजखंड जो है मध्य प्रदेश में है, मलाजखंड, मलाजखंड यहाँ मैं लिख देता हूँ मलाजखंड, मलाजखंड ये प्रमुख तांबा उत्पादक क्षेत्र है, मलाजखंड, ठीक है। चलिए चंबल नदी पर राणा प्रताप सागर जल विद्युत परियोजना किस राज्य में स्थित है? चंबल नदी पर राणा प्रताप सागर जल विद्युत परियोजना किस राज्य में स्थित है? तो फ्रेंड्स ये राजस्थान में है, ठीक है ना, याद रखिएगा। राणा प्रताप सागर जल विद्युत परियोजना किस नदी पर है? चंबल नदी पर है। किस राज्य में है? तो राजस्थान में है, ठीक है।
चलिए उसके बाद देखिएगा कि जवाहरलाल नेहरू बंदरगाह किस राज्य में है। इसको नहावा सेवा बंदरगाह भी कहा जाता है और यह महाराष्ट्र में है। ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा। देखिए भारत की सर्वाधिक वर्षा मुख्यतः प्राप्त होती है, भारत की सर्वाधिक वर्षा मुख्यतः प्राप्त होती है। तो मौसम विभाग की अगर बात करते हैं तो इसके अनुसार दक्षिण पश्चिम मानसून से भारत की कुल वर्षा का लगभग 75% से अधिक हिस्सा प्राप्त होता है। किससे? दक्षिण पश्चिम मानसून से, ठीक है। चलिए, यानी कि सर्वाधिक वर्षा दक्षिण पश्चिम मानसून से होती है। राजस्थान में बहुत कम वर्षा होती है, इसका कारण क्या है? अभी देखिए ये प्रश्न 2022 में ही पूछा गया था। राजस्थान में बहुत कम वर्षा होती है, इसका कारण क्या है? इसका कारण है फ्रेंड्स कि हवाएं किसी भी बाधा, प्रकार की बाधाओं को पार नहीं करती हैं, जिसके कारण ठंडा होने के लिए आवश्यक ऊंचाई वो नहीं प्राप्त होती है उनको। ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी इसका आंसर दिया गया है आयोग के द्वारा। निम्नलिखित में से किस मृदा का उपयोग आमतौर पर ईंटों के लिए किया जाता है, यानी कि ईंट बनाने के लिए किया जाता है? तो ये किया जाता है लेटराइट मिट्टी का, ठीक है ना, लेटराइट का इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। और इस मिट्टी में लोहा, एल्युमिनियम और चूने की मात्रा की अधिकता होती है। देखिए दुमटी यानी कि लोम मिट्टी में मिट्टी का कौन सा कण मिलता है? तो लोम मिट्टी में जो है आपका कौन सा कण मिलेगा? तो फ्रेंड्स इसमें आपका बालू कण, चिकना कण, पांसु कण, ये सब आपके मिलेंगे, ठीक है, इसमें सब मिलेंगे। तो ऑप्शन डी यहाँ पर सभी प्रकार के कण राइट आंसर हो जाएगा। क्लियर। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेंगे कि पौधों को सबसे अधिक पानी किस मिट्टी में मिलता है? पौधों को सबसे ज़्यादा पानी जो है यह चिकनी मिट्टी में मिलता है और चिकनी मिट्टी में ही जल धारण करने की क्षमता सबसे ज़्यादा होती है। निम्नलिखित नहर प्रणालियों में से किससे बिहार के क्षेत्र में सिंचाई होती है? बिहार के क्षेत्र में सिंचाई होती है। तो इसमें से अगर हम बात करते हैं तो ये त्रिवेणी नहर है, ठीक है ना, गंडक नदी पर से निकाली गई है, गंडक नदी के बाएं तट से यह निकाली गई है, पश्चिम चंपारण जिले में है, ठीक है। चलिए उसके बाद देखिएगा कि निम्नलिखित में से कौन सा एक कृषि में उत्पादकता बढ़ाने का रास्ता है? कृषि में उत्पादकता बढ़ाने का एक रास्ता है, बताएंगे। तो इसमें से देखिए कुशल सिंचाई भी है, गुणवत्तायुक्त बीज भी है, कीटनाशक का प्रयोग भी है, उर्वरक का भी प्रयोग है। एक से अधिक यहाँ पर राइट आंसर होगा। और भारत में 1960-70 के दशक में बीज, खाद, सिंचाई, कीटनाशक और पादप संरक्षक तकनीक के उत्पादन, विकास और प्रयोग में वृद्धि हुई थी और इससे देश में हरित क्रांति का सूत्रपात भी हुआ था, आपको याद होगा। चलिए इंद्रधनुषीय क्रांति का संबंध किससे है? इंद्रधनुषीय क्रांति का संबंध पूछा गया है किससे है, बताएंगे फ्रेंड्स। देखिए वर्ष 2000 में, सन 2000 जो था उसमें केंद्र सरकार ने नई राष्ट्रीय कृषि नीति की घोषणा किया था और इस नीति के तहत इंद्रधनुषीय क्रांति की परिकल्पना को प्रस्तुत किया था और इस इंद्रधनुषीय क्रांति के अंतर्गत प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से कृषि के क्षेत्र से संबंधित सभी क्रांति को शामिल किया गया, जैसे कि हरित क्रांति, श्वेत क्रांति, पीली क्रांति, नीली क्रांति, लाल क्रांति, सुनहरी क्रांति, बादामी क्रांति, इन सबको शामिल किया गया था। तो उपरोक्त सभी यहाँ पर राइट आंसर इसका होगा, ठीक है।
और इसमें से देखिए हरित क्रांति खाद्यान्न से है, श्वेत क्रांति दुग्ध उत्पादन से है, नीली क्रांति मत्स्य उत्पादन से है, ये सब आप याद रखेंगे। चलिए काली क्रांति का संबंध किससे है? काली क्रांति का संबंध किससे है बताइए। काली क्रांति का संबंध किससे है? काली क्रांति का संबंध कच्चा तेल उत्पादन से है, ठीक है, कच्चा तेल उत्पादन से है काली क्रांति का। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत का अधिकतम गेहूं उत्पादक राज्य कौन सा है? भारत का अधिकतम गेहूं उत्पादक राज्य जो है ये कौन सा है? तो फ्रेंड्स ये आपका उत्तर प्रदेश है, उत्तर प्रदेश यहाँ पर आंसर हो जाएगा इसका। चलिए भारत के किन राज्यों में गन्ना सबसे ज़्यादा पैदा होता है? भारत के किस राज्य में गन्ना सबसे ज़्यादा पैदा होता है? तो गन्ना उत्तर प्रदेश, बिहार यहाँ पर ऑप्शन में आप देख सकते हैं। और बिहार में गन्ना का सबसे ज़्यादा उत्पादन पश्चिम चंपारण जिला में होता है, ये प्रश्न पूछा भी गया था, ठीक है। चलिए भारत के निम्न राज्यों में से किसे चीनी का कटोरा कहा जाता है? चीनी का कटोरा बताएंगे, चीनी का कटोरा किसको कहा जाता है? तो चीनी का कटोरा उत्तर प्रदेश को कहा जाता है। उसके बाद देखिए भारत में एकमात्र राज्य जो केसर का उत्पादन करता है, अब ये राज्य ना होकर के केंद्र शासित प्रदेश हो गया है, क्योंकि ये 2016 का प्रश्न है, ठीक है, याद रखिएगा। सैफरन के उत्पादन में एकमात्र जो केंद्र शासित प्रदेश है जम्मू कश्मीर है, क्लियर। चलिए देखिए भारत से, भारत में से नकदी फसल कौन सी नहीं, निम्न में से कौन सी नकदी फसल नहीं है? कौन सी इसमें से नकदी फसल नहीं है ये आपसे पूछा जा रहा है। तो राइट आंसर इसमें से ज्वार हो जाएगा, ठीक है ना, ज्वार यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि निम्नलिखित में से कौन, निम्नलिखित में से लौह अयस्कों में से बेलाडीला में किसका खनन होता है? बेलाडीला की खान जो है, बेलाडीला की खान, इसमें पूछा गया है कि कौन सा लौह अयस्क का खनन होता है। बेलाडीला छत्तीसगढ़ के दंतेवाड़ा जिला में है, इसको याद रखिएगा। और यहाँ से हेमेटाइट लौह अयस्क का खनन किया जाता है, ठीक है ना। हेमेटाइट उच्च गुणवत्ता वाला लौह अयस्क होता है, तो हेमेटाइट राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखिए झारखंड में कोयला की खानें स्थित है, तो झारखंड में कोयला की खान जो है ये झरिया में है, ठीक है, झरिया आपको पता भी होगा। भूमिगत कोयले का दहन किस राज्य में होता है? भूमिगत कोयले का दहन किस राज्य में होता है? तो भूमिगत कोयले का दहन जो होता है फ्रेंड्स ये कहाँ पर होता है? झारखंड में, ठीक है ना। चलिए उसके बाद देखिएगा कि भारत का सबसे पुराना तेल का भंडार कहाँ पर है? भारत का सबसे पुराना तेल का भंडार जो है ये कहाँ पर है? तो फ्रेंड्स ये आपका दिगबोई में है, ठीक है। भारत का सबसे पुराना तेल का भंडार दिगबोई असम में है और यह ब्रह्मपुत्र घाटी का तेल भंडार है, ठीक है ना। ब्रह्मपुत्र घाटी देश की सबसे पुरानी तेल घाटी है, तो यहाँ पर देखिए दिगबोई असम में है। चलिए उसके बाद देखिए निम्नलिखित स्थानों में से कहाँ तांबा उद्योग स्थापित है? तांबा उद्योग स्थापित है कहाँ पर बताइए फ्रेंड्स, राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? कहाँ पर तांबा उद्योग स्थापित है? राइट आंसर कमेंट करिए।
तो फ्रेंड्स ये आपके खेतड़ी में है, ठीक है ना, खेतड़ी राजस्थान में, क्लियर। तो यहाँ पर खेतड़ी हो जाएगा, याद रखिएगा, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए, और टीटागढ़ में आपका कागज़ उद्योग है, आपको पता होगा। तारापुर महाराष्ट्र में है और यहाँ पर परमाणु ऊर्जा केंद्र है, ठीक है। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कि स्वर्णिम चतुर्भुज क्या है। स्वर्णिम चतुर्भुज जो था, स्वर्णिम चतुर्भुज यह क्या था? तो यह एक आपका जो गोल्डन क्वाड्रिलेटरल है, यह एक राष्ट्रीय राजमार्ग परियोजना है। इसकी शुरुआत 2001 में हुई थी और इसके माध्यम से देश के चार प्रमुख महानगर दिल्ली, मुंबई, चेन्नई, कोलकाता को सड़क मार्ग के द्वारा जोड़ना था। चलिए अगला प्रश्न है कि अन्नामलाई इलायची की पहाड़ी और पालनी पहाड़ी मिलती है। अन्नामलाई इलायची की पहाड़ी और पालनी पहाड़ी मिलती है, तो ये अनाईमुडी में मिलती हैं, ठीक है ना। अनाईमुडी भारत के पश्चिमी घाट का एक पर्वतमाला है और यह केरल के एर्नाकुलम जिला और इडुक्की जिला में स्थित है और यहीं पर अन्नामलाई इलायची की पहाड़ी और पालनी की पहाड़ी मिलती हैं। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे कि भारत में शक्तिशाली एल नीनो का कारण क्या है। भारत में शक्तिशाली एल नीनो का कारण क्या है? तो एल नीनो का कारण क्या है? तो इसमें से आपका सूखा होना चाहिए, कम वर्षा इसका कारण होता है एल नीनो का, ठीक है। चलिए बृहत हिमालय अर्थात हिमाद्री की पूर्वी छोर पर है। बृहत हिमालय अर्थात हिमाद्री के पूर्वी छोर पर कौन सा है? तो फ्रेंड्स ये नामचा बरवा है, नामचा बरवा है, ठीक है। नामचा बरवा दक्षिण पूर्वी तिब्बत में हिमालय पर्वतमाला का एक पर्वत है और यह पर्वत हिमालय के सबसे पूर्वी छोर पर स्थित है, ठीक है। और इसको ध्यान रखिएगा, नामचा बरवा। देखिए सुंदरवन क्षेत्र है, सुंदरवन क्षेत्र है। सुंदरवन जो है फ्रेंड्स यह आपका सघन मैनग्रोव वन है और आपको पता है कि सुंदरवन भारत और बांग्लादेश में स्थित विश्व का सबसे बड़ा नदी डेल्टा है, ठीक है। भारत और बांग्लादेश के बीच में इसका फैलाव है। चलिए, और यह गंगा, ब्रह्मपुत्र और मेघना नदी के डेल्टा पर स्थित है। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कि कैगा क्या है? तो कैगा आप आसानी से इसमें सब बता सकते हैं। कैगा जो है यह मंगलुरु के निकट यहाँ न्यूक्लियर विद्युत संयंत्र है। कैगा कर्नाटक में है, मंगलुरु के निकट न्यूक्लियर विद्युत संयंत्र है। चलिए हरित क्रांति के कारण निम्नलिखित फसलों में से किसके उत्पादन में सर्वाधिक वृद्धि हुई थी? तो हरित क्रांति के कारण सबसे ज़्यादा वृद्धि जो हुआ था ये किसके कारण हुआ था? तो देखिए उन्नीस सौ छियासठ सड़सठ में भारतीय कृषि में उच्च उपज वाले किस्म यानी कि हाई यील्ड वैरायटी के बीच से हुई थी, ठीक है। और भारत में हरित क्रांति का जन्मदाता एम एस स्वामीनाथन है, इस चीज़ को ध्यान रखेंगे। इसकी शुरुआत हरित क्रांति के उन्नीस सौ छियासठ सड़सठ में हुई थी। भारत में एम एस स्वामीनाथन है और विश्व में अगर पूछा जाए तो नॉर्मन बोरलॉग हैं हरित क्रांति के जनक। चलिए अगला प्रश्न हमारा कि छत्तीसगढ़ में सीमेंट उद्योग विकसित है, क्योंकि यहाँ मुख्य रूप से क्या उपलब्ध है? तो छत्तीसगढ़ में जो है चूना पत्थर की उपलब्धता है, ठीक है ना। और राज्य में जो है चूना पत्थर के कारण सीमेंट उद्योग का पर्याप्त विकास हुआ है, चूना पत्थर। चलिए उसके बाद देखिएगा कि निम्न हिमालय पर्वत श्रेणियों में से किस पर्वत श्रेणी को अटल टनल पार करती है? अटल टनल पार करती है। तो देखिए इसमें से अगर हम बात करते हैं तो फ्रेंड्स ये आपका पूर्वी पीर पंजाल हो जाएगा। अटल टनल की लंबाई याद रखिएगा नौ दशमलव जीरो दो किलोमीटर है, ये पूछा जाता है, ठीक है ना फ्रेंड्स, इसको आप याद रखिएगा। चलिए ये आप जरूर याद रखिएगा पूर्वी पीर पंजाल, ठीक है। पीर पंजाल तो याद ही रखना है, लेकिन पूर्वी पीर पंजाल आपको याद रखना है। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भौगोलिक क्षेत्र की दृष्टि से देखिए भारत के निम्न जिलों में से कौन सा जिला सबसे बड़ा है, बताएंगे इसका राइट आंसर क्या होगा। कौन सा जिला सबसे बड़ा है बताइए। तो फ्रेंड्स अगर इसमें से हम बात करते हैं तो कच्छ जिला जो है ये सबसे बड़ा है, ठीक है ना, कच्छ सबसे बड़ा है गुजरात का, तो ये ऑप्शन बी राइट आंसर होगा। और विकल्प जो है बीपीएससी ने ए माना हुआ है लेह को, ठीक है ना, बीपीएससी ने लेह को आंसर माना हुआ है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे कि असम कुल मिलाकर के कितने राज्य और केंद्र शासित क्षेत्रों से घिरा हुआ है। तो असम की बात करते हैं तो असम की जो सीमाएं हैं ये सात राज्यों से मिलती हैं और कोई भी केंद्र शासित प्रदेश इसकी सीमा से नहीं लगा हुआ है। असम जो है ये आपका मिलता है पश्चिम बंगाल, नागालैंड, मिजोरम, मेघालय, अरुणाचल, मणिपुर और त्रिपुरा से, ठीक है ना। तो यहाँ पर सात राइट आंसर हो जाएगा इसका। देखिए गद्दी लोग निवासी हैं कहाँ के, गद्दी जो है ये आपके गद्दी जनजाति हिमाचल प्रदेश और जम्मू कश्मीर जो केंद्र शासित प्रदेश है, जम्मू कश्मीर लद्दाख, वहाँ पर निवास करते हैं। तो यहाँ पर हिमाचल प्रदेश दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है बोडो निवासी हैं, बोडो, तो बोडो असम में पाए जाते हैं। तो देखिए बोडो जनजाति जो है ये आपकी गारो पहाड़ी पर, ठीक है, असम के। तो यहाँ पर देखिए ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है गारो जनजाति है, तो यहाँ पर असम मैंने आपको बता ही दिया था, लेकिन यहाँ पर ध्यान दीजिएगा कि देखिए ये जो गारो जनजाति है ना असम के अलावा मेघालय, मिजोरम इनमें भी पाए जाते हैं। तो यहाँ पर देखिए मेघालय भी दिया गया है और मिजोरम भी, मतलब मिजोरम भी है और मेघालय भी है। तो अब आपके पास ऑप्शन ई है ना उपयुक्त में से एक से अधिक, ठीक है ना, आप उस पर लगाइएगा। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत की सबसे बड़ी वाह नदी कौन सी है। भारत की सबसे बड़ी वाह नदी जो है ये गंगा नदी है। ऑप्शन सी राइट आंसर होगा इसका। देखिए गंगा नदी के किनारे सबसे बड़ा शहर कौन सा है? गंगा नदी के किनारे सबसे बड़ा जो शहर है ये कौन सा है बताइए। सबसे बड़ा शहर पूछ रहा है, तो गंगा नदी के किनारे जो सबसे बड़ा शहर है वो आपका कौन सा शहर है बताइए फ्रेंड्स, राइट आंसर क्या होगा इसका।
कानपुर मेरे हिसाब से सबसे बड़ा शहर होना चाहिए, ठीक है ना, कानपुर अभी के हिसाब से। देखिए तिब्बत में मानसरोवर झील के पास जिस नदी का स्रोत है वह कौन सी नदी है? तो इसमें से सभी नदियाँ ब्रह्मपुत्र, सतलज और सिंधु सभी की है, ठीक है। तो एक से अधिक यहाँ पर यानी उपर्युक्त सभी यहाँ पर राइट आंसर इसका हो जाएगा। देखिए मानस नदी किस नदी की उपनदी है? मानस नदी जो है यह किसकी उपनदी है, किसकी सहायक नदी है? मानस नदी ब्रह्मपुत्र की सहायक नदी है, ठीक है ना, ब्रह्मपुत्र की, याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेंगे। और ब्रह्मपुत्र को तिब्बत में यारलुंग सांगपो कहा जाता है, और अरुणाचल प्रदेश में इसको दिहांग कहा जाता है, असम में ब्रह्मपुत्र और बांग्लादेश में इसको जमुना कहा जाता है, ठीक है। चलिए उसके बाद देखिए कौन सी नदी भ्रंश द्रोणी से होकर के बहती है? भ्रंश द्रोणी से कौन सी नदी होकर के बहती है? तो नर्मदा नदी, इसमें से होगा नर्मदा, ठीक है ना। नर्मदा नदी जो है ये विंध्य और सतपुड़ा के मध्य भ्रंश घाटी से होकर के बहती है। चलिए उसके बाद देखिएगा कि पश्चिम की ओर प्रवाहित होने वाली नदियाँ कौन सी हैं? तो पश्चिम की ओर जो प्रवाहित होने वाली नदी है ये आपका नर्मदा और ताप्ती नदी है, नर्मदा और ताप्ती नदी है। तो ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा इसका एक और दो, ठीक है। चलिए यहाँ पर राप्ती जो देख रहे हैं, राप्ती यह घाघरा की सहायक नदी है जो उत्तर पश्चिम में दक्ष, उत्तर पश्चिम से दक्षिण पूर्व दिशा में प्रवाहित होती है। तो यही दोनों होंगे, ठीक है। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि कावेरी नदी कौन से राज्यों से होकर के गुजरती है? कावेरी नदी गुजरती है कौन से राज्यों से, बताइए। तो केरल, कर्नाटक, तमिलनाडु, पुडुचेरी, ठीक है ना, इसको याद रखिएगा। केरल, कर्नाटक, तमिलनाडु, पुदुचेरी, ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कि दामोदर नदी निकलती है। तो दामोदर नदी आपको पता है कहाँ से निकलती है, छोटा नागपुर के पठार से। उसके बाद देखिएगा कि निम्नलिखित में से कौन भूबंधित नदी है, इसमें से भूबंधित नदी कौन सी है? तो इसमें से आपकी भूबंधित नदी जो है ये लूनी नदी है, ठीक है ना, लूनी नदी है। और यह कच्छ के रण के दलदली क्षेत्र में जाकर के विलुप्त हो जाती है, लूनी नदी है। चलिए उसके बाद देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कि निम्न नदियों में से सबसे अधिक नदी पथ परिवर्तन यानी कि मैक्सिमम शिफ्टिंग ऑफ कोर्स किया है। सिंपल सा क्वेश्चन है, सबसे ज़्यादा जो मार्ग परिवर्तन के लिए बदनाम नदी है यह कोसी नदी है, और इसी के कारण भीषण तबाही होती है इससे, और इसको बिहार का शोक भी कहा जाता है। दामोदर, कोयल और स्वर्णरेखा नदियां निम्नलिखित में से किससे निकलती हैं? तो अभी मैंने आपको बताया था दामोदर नदी निकलती है छोटा नागपुर पठार से, तो इसी से आप पकड़ सकते हैं, ठीक है। अगला प्रश्न कर लेंगे कि दक्कन ट्रैप पठार का गठन किस काल में हुआ? दक्कन ट्रैप पठार का गठन जो हुआ था ये किस काल में हुआ था? तो क्रिटेशियस काल में हुआ था, क्रिटेशियस काल के अंत में हुआ था, ठीक है। चलिए उसके बाद देखिएगा कि पश्चिमी घाट, उत्तर पूर्वी क्षेत्र की पहाड़ियाँ और अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह में पाए जाने वाले वन, मैंने बताया था ना ये कौन से वन है, तो उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन है पश्चिमी घाट के जो आपके ढलान थे मैंने बताया था, कर्नाटक, केरल, उत्तरी पूर्वी क्षेत्र की पहाड़ी और अंडमान निकोबार में पाए जाते हैं, ठीक है ना, उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन। चलिए उसके बाद देखिएगा कि निम्न कथन पर विचार कीजिए और सही की पहचान करना है। सही की इसमें से अब पहचान करना है आपको। बताइए फ्रेंड्स, देखिए ग्रेटर हिमालय अपने निरंतरता के लिए जाना जाता है, ग्रेटर हिमालय अपनी निरंतरता के लिए जाना जाता है, सही है। और शिवालिक बाह्य हिमालय है जो उत्पत्ति में सबसे नवीनतम है, ये दोनों सही है, यानी कि पहला और तीसरा यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है ना, जबकि दूसरा सही नहीं है। तो पहला और तीसरा ऑप्शन नंबर आप सी में देख सकते हैं, पहला और तीसरा सही दिया गया, दूसरा गलत है, ठीक है। देखिए भारत के एक राज्य की निम्न विशेषताएं हैं। इसका उत्तरी भाग शुष्क और अर्धशुष्क है, इसके मध्य भाग में कपास की खेती होती है, खाद्यान्न फसलों की तुलना में नकदी फसलों को प्रमुखता दी जाती है। ये कौन सा राज्य है? ये प्रश्न देखिए 2020 में ही पूछा गया है। ये कौन सा राज्य है? तो फ्रेंड्स यह राज्य गुजरात है। कौन सा राज्य है? यह राज्य गुजरात है, ठीक है। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि निम्न में से कौन सा बिहार के भूगर्भीय इतिहास में सबसे नवीनतम है? बिहार के भूगर्भीय इतिहास में सबसे नवीनतम है। तो फ्रेंड्स ये बिहार का मैदान है जो सबसे नवीनतम है, ठीक है। और दक्षिण पूर्व का जो धारवाड़ शैल है वो सबसे प्राचीन है, सबसे प्राचीन धारवाड़ और सबसे नवीनतम बिहार का मैदान। चलिए उसके बाद देखिएगा कि पुरानी जलोढ़ मिट्टी का भंडार बिहार के निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में पाई जाती है? पुरानी जलोढ़ मिट्टी को बांगर मिट्टी कहा जाता है। और अगर हम प्रश्न के हिसाब से बात करते हैं तो यह मुख्यतः पूर्णिया पटना जिलों में पाया जाता है। तो यहाँ पर पूर्णिया पटना दिया गया है, ठीक है। देखिए निम्न राज्यों में से किस राज्य में जाड़े में यानी कि विंटर के मौसम में बारिश होती है? विंटर के मौसम में बारिश होती है किस मौसम में? तो फ्रेंड्स ये होता है आपका, बताइए, तमिलनाडु में होती है, ठीक है ना, तमिलनाडु में होती है। और तमिलनाडु में अक्टूबर नवंबर के महीने में उत्तर पूर्व मानसून, जिसको कि लौटता हुआ मानसून कहा जाता है, इसी से तमिलनाडु के तटवर्ती इलाकों में वर्षा होती है। चलिए करेवास मृतिका जो जाफरान केसर की एक स्थानीय प्रकार के उत्पादन के लिए उपयोगी है वह पाई जाती है। करेवास मृतिका केसर की खेती होती है और ये कश्मीर हिमालय में है, ठीक है। चलिए करेवा किस प्रकार की खेती के लिए प्रसिद्ध है? तो यह केसर के लिए प्रसिद्ध है। रेगुड़ किसका नाम है? तो रेगड़ जो है ये काली मिट्टी का नाम है, ठीक है। चलिए फ्रेंड्स उसके बाद देखिए मृदा अपरदन को रोका जा सकता है वन रोपण के द्वारा, ठीक है ना। ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी राइट आंसर होगा, ठीक है ना, वन रोपण के द्वारा किया जा सकता है। और भी तरीके हैं, जैसे कि आपका वृक्षारोपण हो ही गया, सोपानी और समुच्च रेखीय कृषि, ठीक है, ये सब आप याद रख सकते हैं। चलिए उसके बाद देखिएगा कि गंगा के मैदान को एक डैश के रूप में वर्णित किया गया है। तो गंगा के मैदान को वर्णित किया गया है जियो सिंक्लाइन के रूप में, ठीक है ना, जियो सिंक्लाइन के रूप में, याद रखिएगा, जियो सिंक्लाइन या भू अभिनति गर्त के अग्र गंभीर के रूप में, भू अभिनति गर्त के अग्र गंभीर के रूप में वर्णित किया गया है, ठीक है। चलिए उसके बाद देखिए गंगा के मैदान की पुरानी कछारी मिट्टी कहलाती है, तो पुरानी कछारी मिट्टी को बांगर कहा जाता है, ठीक है ना। तो यहाँ पर देखिए बांगर दिया भी गया है। निम्नलिखित में से कौन सी मिट्टी नदियों द्वारा निर्मित है? तो नदियों के द्वारा बहाकर लाई गई मिट्टी को जलोढ़ मिट्टी कहते हैं। क्या कहा जाता है? जलोढ़ मिट्टी कहा जाता है, ठीक है। चलिए, भारत के किस राज्य में वन्यजीव अभ्यारण्य सबसे अधिक संख्या में है? सबसे अधिक संख्या में वन्यजीव अभ्यारण्य है। भारत के किस राज्य में वन्यजीव अभ्यारण्य सबसे अधिक संख्या में है? चलिए, इसका आंसर आप लोग मुझे कमेंट करके बताइएगा। थोड़ा सा सर्च करिए, दिमाग दौड़ाइए, इसका आंसर आप लोग कमेंट करके मुझे बताइए, ठीक है। चलिए, उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि निम्नलिखित कथन पर विचार करिए। देखिए, भारत में बाघ परियोजना 1973 में चालू किया गया था, प्रोजेक्ट टाइगर, बिल्कुल यहाँ पर ये सही दिया गया है, ठीक है ना। और वर्ष 2022 में राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस मनाया गया, जिसकी विषय वस्तु सभी जीवन के लिए एक साझा भविष्य का निर्माण है। यहाँ पर देखिएगा कि ध्यान दीजिए, बाघों के संरक्षण के लिए केंद्र सरकार ने 1973 में बाघ योजना प्रारंभ किया था। और अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस, ठीक है ना, राष्ट्रीय नहीं अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस, ठीक है ना, यहाँ पर राष्ट्रीय शब्द दिया गया, जबकि अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस 22 मई को जो है, 22 मई को मनाया गया। और वर्ष 2022 में इसका थीम था क्या कि building a shared future, building a shared future for all life, यानी कि सभी के जीवन को एक साझा भविष्य का निर्माण। और बाघ परियोजना बाघों को संरक्षित करने का एक कार्यक्रम है, ये तो सही है, लेकिन यहाँ पर थोड़ा सा डाउट क्रिएट हो रहा है क्योंकि यहाँ राष्ट्रीय जैव विविधता दिया गया है जबकि अंतर्राष्ट्रीय होना चाहिए था। फिर भी अगर इस तरह से देखेंगे तो इसका आंसर हमें क्या देना है, इसका आंसर देना है हमें, बताइए फ्रेंड्स, 1 और 2 देना था, ठीक है ना, क्योंकि 1 और 3, तो 1 और 3 यहाँ पर ऑप्शन में बी में दिया गया है, 1 और 3 बी में दिया गया है, ठीक है। इसका विषय जो है आपको उस समय क्या था, तो ये विषय तो सभी के जीवन के साथ, लेकिन यहाँ राष्ट्रीय शब्द जुड़ा हुआ है। तो अगर मान लें इसको हम अंतर्राष्ट्रीय यहाँ पर अगर हम बना लेते हैं अंतर्राष्ट्रीय, तब तो क्लियर 1 2 3 तीनों आंसर हो जाएगा। समझ में आ रहा है ना बात। चलिए, सारण सिंचाई नहर निकलती है, सारण सिंचाई नहर जो है यह निकलती है, तो फ्रेंड्स यह गंडक से निकलती है, ठीक है ना, गंडक से निकलती है। चलिए, तो यहाँ पर गंडक राइट आंसर इसका हो जाएगा। त्रिवेणी नहर किस नदी से पानी आता है त्रिवेणी में, तो त्रिवेणी में जो है आपको गंडक नदी से आता है, गंडक नदी से निकाली गई है त्रिवेणी नहर। भाखड़ा नांगल एक संयुक्त परियोजना है। भाखड़ा नांगल जो है ये हरियाणा, पंजाब और राजस्थान की एक संयुक्त परियोजना हो जाएगी इसमें से, ठीक है। सतलज नदी पर है भाखड़ा नांगल। चलिए फ्रेंड्स, उसके बाद देखिएगा कि भाखड़ा नांगल बांध किस नदी पर बनाया गया है, तो अभी मैंने आपको बता भी दिया, सतलज नदी पर। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कि किस नदी पर शिव समुद्रम जलप्रपात है। शिव समुद्रम जलप्रपात जो है फ्रेंड्स ये कर्नाटक में है, कावेरी नदी पर, ठीक है ना।
देखिए पट्टी सीमा परियोजना निम्नलिखित में से किन नदियों के एकीकरण से जुड़ी है? पट्टी सीमा परियोजना, तो पट्टी सीमा परियोजना जो है ये जुड़ी हुई है कृष्णा और गोदावरी की, कृष्णा और गोदावरी नदियों के इंटरलिंकिंग से यह जुड़ी हुई है, ठीक है। और इस परियोजना को आंध्र प्रदेश सरकार के द्वारा कार्यान्वित किया गया है, कृष्णा और गोदावरी। देखिए हीराकुंड बांध तैयार किया गया है, तो हीराकुंड बांध जो है यह आपका उड़ीसा में है, महानदी पर, ठीक है। उसके बाद देखिएगा कि मैथन, बेल पहाड़ी और तिलैया बांध किस नदी पर? मैथन, बेल पहाड़ी और तिलैया। तो मैथन जो है वैसे भी आपको पता है ये बराकर नदी पर है, तिलैया भी बराकर पर ही होगा, ठीक है। चलिए दामोदर की सहायक नदी है बराकर नदी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेंगे हम लोग कि निम्नलिखित में से कौन सी एक मीठे पानी की झील है? मीठे पानी की झील, तो इसमें अगर हम बात करते हैं तो वुलर झील और लोकटक झील, ये मीठे पानी की झील है, ठीक है ना। वुलर और लोकटक, लोकटक मणिपुर में है, तो एक से अधिक राइट आंसर होगा। चिल्का और सांभर, चिल्का उड़ीसा में है और सांभर राजस्थान में है, ये खारे पानी की झील है। चलिए उसके बाद देखिएगा कि नकदी फसल में सम्मिलित नहीं है, नकदी फसल में सम्मिलित नहीं है कौन सा बताइए। तो फ्रेंड्स इसमें से आपका गेहूं हो जाएगा, गेहूं नहीं सम्मिलित है, खाद्यान्न फसल है ये। चलिए नकदी फसल में आपका कौन कौन सा आ जाएगा? तो नकदी फसल में आपका आ जाएगा कैश क्रॉप जिसको बोलते हैं, शुगर केन यानी कि गन्ना, कपास, जूट, तंबाकू, ये सब आ जाएगा। गेहूं जो है एक फसल, खाद्यान्न फसल है यानी कि फूड क्रॉप है। भारत के चावल का कटोरा किसको कहा जाता है? भारत के चावल के कटोरे के क्षेत्र, तो ये क्षेत्र जो कहलाता है ना ये आपका कृष्णा गोदावरी डेल्टा क्षेत्र को कहा जाता है। निम्नलिखित में से देखिए कौन सा राज्य जो है रबर के उत्पादन में अग्रणी है? रबड़ के उत्पादन में अग्रणी है, बताइए, रबर के उत्पादन में अग्रणी है। तो फ्रेंड्स ये आपका केरला है, ठीक है ना, केरला है, केरला राइट आंसर हो जाएगा, केरला हो जाएगा रबर के उत्पादन में अग्रणी, ठीक है, रबड़ के उत्पादन में अग्रणी जो है ये आपका केरला हो जाएगा। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि निम्नलिखित में से किस पहाड़ी पर चाय बागान नहीं है? किस पहाड़ी पर चाय बागान नहीं है? तो देखिए इसमें से अगर हम बात करते हैं तो गिरनार पर नहीं है। बाकी देखिए नीलगिरी, दार्जिलिंग, कानन देवन यहाँ पर है। आपका गिरनार जो है गुजरात में, वहाँ पर नहीं है। गिरनार पर्वत गुजरात में है और यहाँ पर चाय बागान का विकास नहीं है, ठीक है ना। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेंगे कि निम्न कॉफ़ी उत्पादक क्षेत्रों में से कौन सा क्षेत्र कर्नाटक में नहीं है? कर्नाटक में नहीं है। तो देखिए यहाँ पर पुलनेज जो है ना कर्नाटक में, चिकमंगलुरु, बाबा बुदनगिरी और कुर्ग ये कर्नाटक में है, ठीक है ना। और इसमें से देखिए कर्नाटक में चिकमंगलूर है, मैंने आपको बता दिया।
कुर्ग, बाबा बुदनगिरी। पुलनेज जो है ये तमिलनाडु में है, ठीक है ना, तो ये कर्नाटक में नहीं है। चलिए उसके बाद देखिए अखबारी कागज उद्योग निम्न में से किस स्थान पर अवस्थित है? तो ये आपका नेपानगर में है, ठीक है, नेपानगर याद रखिएगा, नेपानगर में है, नेपानगर मध्य प्रदेश में पड़ता है और अखबारी कागज उद्योग के लिए प्रसिद्ध है नेपानगर। चलिए उसके बाद देखिए भारत का कौन सा राज्य थोरियम उत्पादन में अग्रणी है? थोरियम के उत्पादन में कौन सा राज्य अग्रणी है बताइए? थोरियम के उत्पादन में जो है फ्रेंड्स ये केरला है, केरला अग्रणी है। और देखिए मोनाजाइट थोरियम का मुख्य स्रोत है, ठीक है। चलिए उसके बाद देखिए भारत में प्रथम कोयला खान कहाँ खोदी गई थी? तो ये कहाँ पर खोदी गई थी भारत में? तो फ्रेंड्स ये रानीगंज में खोजी गई थी, ठीक है ना, रानीगंज में दामोदर नदी के तट पर, रानीगंज। चलिए उसके बाद देखिए कोरबा कोयला क्षेत्र अवस्थित है। कोरबा जो है ये कहाँ पर है फ्रेंड्स? कोरबा कहाँ पर है? तो कोरबा जो है ये आपका छत्तीसगढ़ में है, छत्तीसगढ़ में है, ठीक है। चलिए उसके बाद देखिएगा कि पश्चिमी सिंहभूम में स्थित चिरिया की सबसे प्रसिद्ध विशेषता क्या है? तो पश्चिमी सिंहभूम में स्थित जो चिरिया की खान है इसकी सबसे प्रमुख विशेषता लौह अयस्क खनन है, लौह अयस्क खनन है। चलिए उसके बाद देखिएगा कि भारत में पहला हाइड्रो पावर स्टेशन शक्ति केंद्र आरंभ हुआ था, बताएंगे इसका राइट आंसर क्या होगा? तो फ्रेंड्स ये आपका आ, सबसे पहले अगर बात करते हैं तो अठारह सौ संतानवे में जो है ये दार्जिलिंग के निकट में हुआ था, ठीक है, प्रथम जल विद्युत संयंत्र की स्थापना दार्जिलिंग में अठारह सौ संतानवे में, ठीक है, अठारह सौ संतानवे में प्रथम जल विद्युत संयंत्र की स्थापना अपना दार्जिलिंग पड़ा हुआ है, ठीक है, इस चीज़ को आप याद रखिएगा। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेंगे। अगला प्रश्न हमारा कि सुल्तानपुर बर्ड सेंचुरी कहाँ पर है बताइए। सुल्तानपुर जो है फ्रेंड्स ये आपका कहाँ पर है? गुड़गांव में है, ठीक है, तो यहाँ पर गुड़गांव आपका राइट आंसर हो जाएगा, गुड़गांव करेक्ट आंसर इसका हो जाएगा। सुल्तानपुर हरियाणा में है। देखिए अंटार्कटिका में भारत का, अंटार्कटिका में भारत का तीसरा शोध केंद्र का नाम क्या है? तीसरा शोध केंद्र का नाम तो फ्रेंड्स ये भारती है, ठीक है। पहला अनुसंधान केंद्र दक्षिण गंगोत्री था, ठीक है ना। चलिए दूसरा मैत्री था और तीसरा भारती है, ठीक है। चलिए भारती, निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में प्रवाल भित्ति जो है नहीं पाई जाती है? किस क्षेत्र में प्रवाल भित्ति नहीं पाई जाती है? तो देखिए फ्रेंड्स कैम्बे की खाड़ी में प्रवाल भित्ति नहीं पाई जाती है, ठीक है। भारत के जो प्रवाल भित्ति क्षेत्र है ये कच्छ की खाड़ी, लक्षद्वीप समूह, अंडमान निकोबार द्वीप समूह, उसके बाद मलवन क्षेत्र, ठीक है ना, मलवन क्षेत्र, मलवन क्षेत्र याद रखिएगा, मलवन क्षेत्र। उसके बाद मन्नार की खाड़ी यहाँ पर पाया जाता है, ये कैम्बे की खाड़ी नहीं है, ठीक है। ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। पूरा Geography मैंने आपको BPSC TRE 3.0 re-exam 2024 के लिए कवर करा दिया। इसको प्लीज़ लाइक कर दीजिए और फ्रेंड्स इसको एक ग्रुप में शेयर कर दीजिए।